Good morning everyone, बहुत बहुत स्वागत है आपका studyiq के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है Chandan Sharma और जैसा आप जानते हैं कि इस सीरीज में हम Indian Express न्यूज़पेपर को डेली बेसिस पे डिस्कस करते हैं। कल तकनीकी दिक्कतों की वजह से हम कल के न्यूज़पेपर को एनालाइज नहीं कर पाए थे, लेकिन आपको मैं पहले ही ये चीज़ क्लियर कर दूं यार कि देखो, एक आधा दिन कोई न्यूज़पेपर का मिस हो भी जाता है तो बहुत एंक्शियस फील होने की ज़रूरत नहीं है। रीज़न ये है कि आपको ये समझना है कि Current Affairs एक कंटिन्यूअम की तरह है, राइट। Current Affairs जो है ना एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। तो अगर आज मान लो कोई एक आधी चीज़ स्किप हो भी जाती है तो उसका लिंक कहीं ना कहीं दोबारा बन जाता है, राइट। और इसलिए बहुत से एस्पिरेंट्स जो अक्सर मैसेज करके उनकी ये कंफ्यूजन रहती है कि सर हम Current Affairs की तैयारी कब से स्टार्ट करें, तो यार इसमें सीधी सी बात है, जब जागो तब सवेरा, राइट। आप जिस दिन से शुरू कर रहे हैं वो बेस्ट टाइम है शुरू करने का। पर हाँ, मैं ये ज़रूर सलाह दूंगा आपको कि जिस दिन प्रीलिम्स का एग्जाम आपका होने जा रहा है, जिस भी साल आप अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, उससे एक साल पहले के Current Affairs को अगर आप अच्छे से केटर कर देते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, गो थ्रू कर लेते हैं, तो उससे काफ़ी अच्छे चांसेस बन जाते हैं कि मैक्सिमम क्वेश्चंस आप अपने प्रीलिम्स में निकाल पाएंगे। और प्रीलिम्स क्योंकि आयरन गेट माना जाता है UPSC का, तो सबसे नटोरियस और सबसे डिफिकल्ट स्टेज प्रीलिम्स ही है। प्रीलिम्स में सिलेक्शन रेशो काफ़ी कम है, जबकि मेंस से Interview जाने की सिलेक्शन रेशो क्या है कि अगर आप कुछ ना भी करें, कुछ ना भी करें तब भी जो प्रोबेबिलिटी है वो 20 से 25% की प्रोबेबिलिटी तब भी रहती है आपके मेंस से Interview तक पहुंचने की। लेकिन प्रीलिम्स से <laughs> मेंस तक लिखने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी काफ़ी कम रहती है, ठीक है। तो प्रीलिम्स को काफ़ी सीरियसली लें। बहुत अच्छे आंसर सब लोग लिख रहे हैं, बहुत अच्छे आंसर राइटिंग का फीडबैक मुझे मिल रहा है। मेंटोर्स भी बेस्ट आंसर्स मेरे तक पहुंचा रहे हैं, स्पेशली हिस्ट्री सब्जेक्ट से, जो आप में से कई एस्पिरेंट्स ने ट्राई किए हैं, जो हमारे P2I batch में एनरोल्ड हैं। रियली ग्रेट गोइंग। लेकिन जैसे जैसे अब जनवरी का महीना पास आने जा रहा है, आपको यही सलाह दूंगा कि प्रीलिम्स को प्लीज़ इग्नोर ना करना। फ़ायदा तभी होगा, फ़ायदा तभी होगा अगर आ, आपको प्रीलिम्स आपका क्लियर होता है। वॉल्यूम वॉल्यूम का एडजस्ट कर रहे हैं यार, ठीक है। तब तक चलो मैं ये बता देता हूँ कि आज हम करने क्या वाले हैं। देखो, आज हमारा जो मुद्दा रहने वाला है ना, आज जो न्यूज़पेपर में इंफॉर्मेशन आई है प्लस जो वेब पे इंफॉर्मेशन मिल जाती है Indian Express की वेबसाइट से, उन दोनों का मिक्स एंड मैच होने वाला है। तो शुरुआत आज हम करेंगे आपके फेवरेट सी राजा मोहन साहब के आर्टिकल से, राइट। सी राजा मोहन साहब के आर्टिकल जो हैं, आप जानते हैं कि International Relations एंड Geopolitics के साथ बहुत अच्छा ताल्लुकात और संबंध बनाते हैं, और इनके आर्टिकल्स को पढ़कर हम अलग अलग आईआर के कंपोनेंट्स, आईआर के क्वेश्चंस को हैंडल कर सकते हैं। इसके बाद हम जाएंगे कल के न्यूज़पेपर के सबसे मुख्य मुद्दे के ऊपर, जो कि है महुआ मोइत्रा और उनके द्वारा ली गई, जो उनके ऊपर एलिगेशंस लगे कि उन्होंने bribe Lee to ask questions in parliament, उसके ऊपर हम चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है। तो महुआ मोइत्रा Mahua Moitra, right, basically this is Banglicized Bengali version, ठीक है, एंग्लिसाइज्ड होता है एंड बंगालीसाइज्ड कह सकते हैं कि मित्रा, ठीक है, मित्रा को ही बंगाली में थोड़ी प्रोनाउंसिएशन मोइत्रा हो जाती है, राइट। तो इनके ऊपर एलिगेशंस हैं कि she took bribe to ask questions, right. तो क्या मुद्दा है ये पूरा का पूरा, और इसी के अंदर एथिक्स कमेटी, राइट, और पार्लियामेंट की दूसरी कमेटीज की काफ़ी ज़्यादा बात हो रही है। तो क्या है ये कमेटीज, उसके ऊपर चर्चा करेंगे, ये हमारा तीसरा मुद्दा हो जाएगा। इसके बाद एक टर्म आप न्यूज़ में देखोगे, हालांकि इसका सीधा सीधा संबंध तो UPSC से नहीं बनता and it will be too far fetched कि अगर UPSC पूछ लेती है, बट यार देखो ट्रेंड ये रहा है कि हर साल एक ना एक टेढ़ा सवाल आ जाता है। लाइफ ऑफ पाई, ठीक है, ये एक मूवी बनी थी, इसके ऊपर भी सवाल आ चुका है, राइट। तो इसी तरह से क्यूबिज्म, ये एक टर्मिनोलॉजी है, राइट, ये नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी के एक जाने माने स्पेनिश आर्टिस्ट जिनका नाम पाब्लो पिकासो है, काफ़ी सुना होगा आपने, उनके आर्ट द्वारा ये रिलेटेड है कि क्यूबिज्म बेसिकली होता क्या है, ठीक है। तो इसके बारे में आप हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके बाद we will try to analyse, हम इसके बाद इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर न्यू स्टैंडर्ड्स डेवलप हुए हैं, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। ये पर्टिकुलर चीज़ हमारे एनवायरनमेंट से भी कहीं ना कहीं रिलेटेड है, ये चीज़ हमारे Governance से भी रिलेटेड है, क्योंकि जो स्टैंडर्ड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है जिससे कि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा दे सके। क्योंकि आप खुद समझिए कि अगर हर एक mobile company, right, type C charging port, सब ज़्यादातर मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट होता है, ठीक है। अब एप्पल ने भी अपने मतलब ये चीज़ समझते हुए कि टाइप सी चार्जिंग पोर्ट की रिक्वायरमेंट रहती है, तो उसने भी अपना पोर्ट चार्जिंग पोर्ट चेंज कर दिया, राइट। अगर हर कंपनी अलग अलग चार्जिंग पोर्ट बनाएगी तो ये बड़ी दिक्कत हो जाएगी, है ना। हर किसी को एक अलग से चार्जर लेना पड़ेगा और दूसरा चार्जर किसी दूसरे डिवाइस पर लगेगा नहीं, तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो सेम चीज़ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी है। अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के भी ये चार्जिंग पोर्ट्स जो हैं अलग अलग होंगे तो it would be difficult. So as to popularise electric vehicles more और इनकी यूजेज को थोड़ा और इनकरेज करें, तो कॉन्सिक्वेंटली हमने कॉमन स्टैंडर्ड्स रखने का यहाँ पर फैसला किया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर ये स्टैंडर्ड्स बेसिकली अपना रहे हैं। इसी के साथ साथ एक और डिस्कशन हम करेंगे अपार आईडी से रिलेटेड। इसके बारे में आपने शायद सुना होगा, APAAR ID new education policy से निकलती हुई एक ज़रूरत को पूरा करने के लिए है, जहां पर स्टूडेंट्स का एक आइडेंटिफिकेशन नंबर बनेगा, जहां पर जो भी वो अपनी पढ़ाई में क्रेडिट्स अर्न करते हैं, चाहे वो फॉर्मल लर्निंग से हो या इनफॉर्मल लर्निंग से, तो बेसिकली उनको यहाँ पर सारा एक कच्चा चिट्ठा <laughs> उनका एकत्रित रहेगा, राइट। तो ये general studies one social issues, social issues में ही आप जानते हैं कि एजुकेशन आ जाता है, प्लस GS3 जहां पर इकोनॉमी के अंदर, राइट, I miss the good old days जहाँ पर व्हाइट बोर्ड हुआ करता था। कितनी बेकार हैंड राइटिंग निकाल रही है smart board, not so smart, right. Economy में आप जानते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कितना ज़्यादा एजुकेटेड इंसान है उसके ऊपर भी चर्चा की जाती है, ठीक है। तो audio video I think now it should be clear. Video volume अब फाइन हो गई है, सभी जने बता दो। सपना, राहुल, रिया, वॉल्यूम सही हो गई, राइट। पता क्या, वैसे एक बात बताऊं, I don't know about you guys, पर जिस दिन मेरा एक्सप्रेस का सेशन होता नहीं है ना, खासकर ये सुबह वाला, राइट, पेड क्लास में तो यार पूरा इस वक्त मैं बहुत ज़्यादा इंग्रोस्ड हूँ, इसी वजह से आपने देखा होगा कि कई बार टेलीग्राम में भी इंटरेक्शन थोड़ी सी कम हो रखी है, right. But this session this session is very close to my heart, right. साहस में एक अलग मेरा टैलेंट दिखता होगा शायद आपको, और उसमें एक अलग वैल्यूडेशन आपकी होती होगी, बट इस सेशन से मुझे लगता है कि जिन लोगों के साथ एक बड़ा कनेक्ट बन चुका है ना, ये रिपीटेडली रेगुलरली मुझे जो नाम दिखते हैं, Raghavendra, Abid, Riya, Rahul, Rajiv, Kalyani, right, Hiral and various other, Birendra, Biswajit, सबके तो वो याद होने भी शुरू हो गए हैं, राइट। तो ये पता लगता है कि काफ़ी रेगुलर हैं। तो जो पर्सनल कनेक्ट इस सीरीज़ में मुझे आप सबके साथ मिलता है वो और किसी सीरीज़ में नहीं मिलता। So this is very close to my heart. आपका पता नहीं, बट मैं तो काफ़ी मिस करता हूँ जिस दिन ये सेशन नहीं हो पाता किसी रीज़न से, ठीक है। तो दो ही रीज़न होते हैं, या तो एक रीज़न ये होता है कि कोई टेक्निकल इशू आ जाए जैसे कल आया था। दूसरा रीज़न ये होता है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, कि पेड क्लास में कई बार रात को बहुत लंबी चली जाए ना, तो तब फिर मॉर्निंग में दिक्कत आ जाती है। तो rather than compromising with the quality, I feel कि इसको नेक्स्ट डे हम कंबाइन करके कर लिया करें, राइट। एक ऑल्टरनेट और मैं करता हूँ to save time. You people know that it takes time to commute between office and home, तो उसके लिए कई बार घर के सेटअप में मैं रिकॉर्ड करने की कोशिश करता हूँ, पर उसमें इतने गंदे गंदे कमेंट्स भेजते हो ना आप लोग, तो वो भी फिर एक प्रॉब्लम बन जाती है। Rather than skipping the day, I feel कि कवर तो हो ही जाए, इवन if मेरा फेस छोटा सा आए या ना ही आए, कंटेंट तो कम से कम आए, बट उसमें कमेंट्स ऐसे करते हो कि क्या ही बोलूँ। चलो पहले आर्टिकल को डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो कल का दिन हम नहीं आए थे, तो I think it's a very good way to make up for yesterday by discussing C Raja Mohan article. Article बहुत अच्छा है। आर्टिकल में ना फोकस इस चीज़ के ऊपर है कि यूएस किसी टाइम पर, specially after world war two, US में बड़े एकदम मसल पावर आ गई थी और कोल्ड वॉर में डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन होती थी Russia, that is Soviet Russia and USA की। कोल्ड वॉर के बाद पूरी दुनिया में ये लग रहा था कि यूएस से टॉप कंट्री कोई है ही नहीं। अब यूएस ही सारी दुनिया के स्ट्रिंग्स को पुल करेगा और पूरी दुनिया में डिसाइड करेगा कि क्या होगा, किस तरह से ये वर्ल्ड ऑर्डर चलेगा। लेकिन अभी जो रीसेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जहां पर अलग अलग थिएटर्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स उभर के आ रहे हैं, वहां पर एक क्वेश्चन मार्क सामने आ रहा है कि क्या यूएस में वो पहली वाली बात रह भी गई है या नहीं, राइट। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने देखा कहाँ पे, रशिया यूक्रेन से भी पहले अफगानिस्तान पे चलते हैं। अफगानिस्तान में यूएस ने पूरा 9/11 अटैक्स के बाद पूरा तांडव किया, राइट। वहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन करने की कोशिश की, डेमोक्रेसी सेटअप करने की कोशिश की। इंडिया को भी लग रहा था कि सब चीज़ें नॉर्मलाइज हो सकती हैं अफगानिस्तान के साथ, तो हम भी पूरा चाणक्य की मंडल थ्योरी को अप्लाई करने के लिए अफगानिस्तान में लगातार इन्वेस्टमेंट्स करते जा रहे हैं, क्योंकि पड़ोसी का पड़ोसी should always be a friend, ठीक है, चाणक्य की ये थ्योरी कहती है। लेकिन जिस तरीके से बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के आने के बाद अफगानिस्तान से यूएस ने विड्रॉ किया, तो वो क्लियर इंडिकेशन थी कि यूएस इतना खर्चा अब बेयर कर नहीं सकता। खुद वो बोल रहे हैं कि this is not ours, the war in Afghanistan is not ours to fight, ठीक है। अगर वहाँ के लोग, वहाँ की आर्मी नहीं ऐसे हाथ खड़े कर दिए कि जय जय तालिबान, आप ही आ जाओ, आप ही अब संभालो, हमसे नहीं हो रहा, हमसे ना हो पाई, राइट। तो फिर उसमें क्या है, यूएस कहता है कि हम पागल हैं वहाँ पे इतने सात समंदर पार जाके वहाँ पे इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करते रहे। तो यूएस की कैपेसिटी लिमिटेड एक्चुअली हो गई थी, प्लस कोविड के बाद अलग कंपल्शंस आ गई थी, उनके खर्चे भी बढ़ गए थे, तो वो कहीं ना कहीं उसको भी रैशनलाइज करना था और यूएस चला गया। इसके बाद रशिया यूक्रेन वॉर में, ठीक है, इनिशियली यूक्रेन को नेटो ज्वाइन करने का भड़कावा या बढ़ावा किसने दिया, यूएस ने दिया। वॉर जब हुई, हेल्प करने के प्रॉमिस यूएस ने दिया, और अभी रिसेंटली पता लग रहा है कि उनकी जो कांग्रेस है उसने मना कर दिया कि यूक्रेन में भाई हमसे ना हो पाई, राइट, हम एड नहीं दे सकते यूक्रेन को, सीधी सीधी बात है। चाइना ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, तो यूक्रेन वाला मुद्दा जो ये यूरोप का है उनको संभालने दो, हम एशिया पे फोकस करते हैं, China is more focused, right. अब ऐसी बातें आ रही हैं, ठीक है, मतलब जेलेंस्की का कितना बड़ा <laughs> घाटा गया यहाँ पे, राइट, वो देखने को मिल रहा है, राइट। तो यूएस की कैपेबिलिटी अगर होती, कैपेसिटी होती, तो शायद इस तरह की समस्या ना आती। कहीं ना कहीं अब तक तो वो वॉर ड्रैग ही नहीं होनी चाहिए थी, अब बहुत जल्द दो साल हो जाने हैं इस वॉर को ड्रैग होते हुए, राइट। तो ये बड़ी, बहुत बड़ी समस्या, बहुत बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो काफ़ी बड़ा इनका पत्ता कट गया, ठीक है, यूक्रेन का। आई डर्टी माइंड्स, कुछ उल्टा वो नहीं बोल रहा, सीधी सीधी बात है, बिल्कुल साफ साफ बात कर रहा हूँ। अब जब हमास ने इसराइल के ऊपर अटैक कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पर इनकी अब प्रायोरिटी फिर चेंज हो गई है। अब यहाँ पर आ, फिर बात की जा रही है कि अब क्या करें, ईरान अगर आ गया पिक्चर में, ये एक कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गया तो क्या करेंगे, यूएस संभाल भी पाएगा कि नहीं। तो ये आर्टिकल में ना यही डिस्कशन है कि क्या यूएस चीज़ों को संभाल भी सकता है कि नहीं, राइट। कि यूएस के ऊपर इंडिया भी बहुत ट्रस्ट कर रहा है, जेट इंजन डील करते फिर रहे हैं हम, राइट, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करते फिर रहे हैं, बाइडन को कभी ओबामा को इनवाइट कर लेते हैं, कभी बाइडन के साथ जफियां डाल रहे हैं, राइट। हमें भी कंसर्न होना चाहिए कि यार ये देश अंकल सैम ज़्यादा बूढ़े हो गए हैं शायद, राइट। पता है ना अंकल सैम क्या होता है, अंकल सैम यूएस को ना प्यार से अंकल सैम कह देते हैं, ठीक है। तो अंकल सैम जो है ना बुढ़े हो गए हैं अब, तो इनमें वो है भी क्षमता के नहीं, पहले तो टॉफियां लाते थे सभी बच्चों के लिए, अब वो सब कर सकते हैं कि नहीं, ये क्वेश्चन मार्क बन गया। तो इसी आर्टिकल को यहाँ पर डिस्कस किया गया, एनालिसिस हुआ है यहाँ पर कि अंकल सैम में वो दम है या नहीं है, ठीक है। तो ये मल्टीपल कॉन्फ्लिक्ट्स ही इसका कॉन्टेक्स्ट है। अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं। डिस्कस करने से पहले ना जो हमने अभी रिसेंट प्रैक्टिस स्टार्ट की है, आपकी ना एपेटाइट, ठीक है, सूप आपके लिए लेके आ रहे हैं, राइट, ज्ञान रूपी सूप एक एमसीक्यू की फॉर्म में आप सभी के सामने हाजिर है, prepared by chef Chandan Sharma, right. तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। अब से ना थर्ड आई एंगल को मैं फ्रीक्वेंट थोड़ा सा सोच रहा हूँ करता रहूँ, क्योंकि यार सवाल मुझे लगता है कि हेडलाइंस पे सवाल नहीं बनता, सवाल बाहर से बनता है या मिक्स एंड मैच होता है। तो बिना थर्ड आई एंगल के ना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसको ना Indian Express सीरीज को मैं एक Daily current affairs सीरीज में कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ, तो आप उसमें साथ दीजिएगा मेरा, ठीक है। थर्ड आई एंगल हम कोशिश मेरी पूरी रहेगी कि रूटीन बेसिस पे करते रहें। आज भी अच्छा खासा थर्ड आई एंगल है और दो एक दिन के गैप के बाद मिल रहे हैं, तो आज तो मैं पूरा एयर टाइम लेने वाला हूँ, ठीक है। अच्छा, सबका आंसर आ भी गया, ठीक है। अच्छा, जो लोग ए कह रहे हैं, मुझे आप ये बताओ कि आ, कौन सी स्टेटमेंट है जो करेक्ट है। आप कह रहे हो कि सिर्फ एक स्टेटमेंट करेक्ट है, तो which of the above statement is correct? कौन सी है, वन टू या थ्री? ठीक है, मुझे बताओ वन टू या थ्री में से कौन सी करेक्ट है। सबने ए बताया है, यूनिसन में बताया है, जिनदिन बी बता रहे हैं, ठीक है। मुझे वो बताओ स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है, ठीक है। विश्वजीत कह रहे हैं फर्स्ट करेक्ट है, लूशना कह रही है फर्स्ट, नैनिका भी फर्स्ट, ठीक है। तो military alliance set up by Washington treaty, yes this is correct, April 1949 में आई थी। There are currently 30 members, no 30 नहीं है, 31 मेंबर्स हो चुके हैं। Sweden is the recent member to join NATO as on twenty seventh October 2022, 2023। Sweden ने ज्वाइन कर लिया? नहीं, स्वीडन ने ज्वाइन नहीं किया, बहुत ज्यादा ज्वाइन करना चाहता है। कौन रास्ता रोक रहा है? टर्की रास्ता रोक रहा है, ठीक है। क्यों रास्ता रोक रहा है? कुरान के इश्यूज और कुछ ऐसे आउटफिट्स हैं जो एंटी इस्लामिक हैं, बट स्वीडन को सपोर्ट मिल जाता है उनका, तो उस वजह से टर्की जो है थोड़ा सा रास्ता रोकने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये इश्यूज रिजॉल्व हो रहे हैं, माना जा रहा है कि नवंबर तक स्वीडन भी ज्वाइन कर लेगा, ठीक है। तो yes you people are right, answer A correct option है, ठीक है। अब ये थर्ड आई एंगल के ऊपर था, राइट। थर्ड आई एंगल भी साथ ही कवर करूंगा। पीडीएफ्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये group please everyone do join this channel, क्योंकि ये जिस तरह से ये वीडियोज है ना, जिससे हम डेली बेसिस पे इंटरेक्ट थोड़ा सा कर पाते हैं, जब मैं इन वीडियोस के थ्रू नहीं कर पाऊंगा इंटरेक्ट, मान लो शाम को, ठीक है, नाश्ता करते करते या लंच करते करते मुझे रियलाइज हुआ कि अच्छा ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई है, अच्छा आर्टिकल है, पीडीएफ है, बच्चों के साथ शेयर करते हैं, ठीक है, वो यहाँ पे शेयर होगा। या फिर अचानक कोई एक लाइफ लेसन मिला मुझे जो मुझे लगा कि आप सबको भी इंस्पायर कर सकता है, वो यहाँ पे शेयर करूंगा। तो इसके साथ कनेक्ट जुड़ के ना मेरे साथ कनेक्टेड आप रह सकते हो। पर्सनली आप मुझे मैसेज कर सकते हो at the rate H E double L double O C H A N D A N. But यार अभी क्या हो रहा है कि थोड़ा सा बिजी शेड्यूल होने की वजह से ना थोड़ा डिले आ रहा है रिप्लाई करने में, ठीक है। I apologise for that, sincerely apologise. But हाँ, ऐसा नहीं कि किसी को भी रिप्लाई नहीं कर रहा, जो जो ऊपर ऊपर मैसेजेस दिख रहे हैं उनका तो एकदम से साथ साथ रिप्लाई करने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, अगेन रिक्वेस्टिंग, कुछ लोग पहली बार हो सकता है देख रहे हो, यार ये हाई हुए भेजोगे ना तो यार वो फिर रिप्लाई नहीं होगा, ठीक है, वो मुझे समझ नहीं आता कि क्या चाहते हो, ठीक है। सिर्फ हाई लिख के ना, ये मैं समझना कि मैं भी लिखूंगा हाय और क्या हाल चाल, बस सर बढ़िया आप बताओ, ऐसे नहीं, सीधा सीधा सारा बताओ कि क्या मुद्दा है, क्या पूछना चाहते हो, क्या जानना चाहते हो, I will reply. Instagram पे do connect with me here. चलो, यूएस ने ना, अब देखो यूएस की कैपेबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन है, लेकिन हमारे जो जो अंकल सैम है, अंकल सैम अच्छी खासी कैपेबिलिटी बना के बैठे हैं, ठीक है। अंकल सैम जो है इनका अच्छा खासा चल रहा है, क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, we have to understand this. देखो, इन्होंने इतने सारे मल्टीपल कॉन्फ्लिक्ट्स और इतनी सारी गालियां खाने के बावजूद भी ठीक ठाक कर रहे हैं, ठीक है। जैसे एशिया में, एशिया इनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि चाइना एशिया में है, एशिया से इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स भी निकलते हैं और जो यूएस अपनी प्रोडक्शन करता है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करता है, उसको कंज्यूम करने वाली जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो भी एशिया में रहती है। इंडिया चाइना देखो combined top two most most populated countries जो हैं वो एशिया में हैं। तो हम कंज्यूमर पैटर्न बेसिकली डिटर्मिन करते हैं। तो एशिया कमिंग ईयर्स में एशिया जो है ना ये एक्सेस बनने वाला है पूरे Geopolitics के, ग्लोबल Geopolitics का, राइट। तो एशिया में ना अब देखो ये क्या क्या कर रहा है। इसकी अचीवमेंट्स की अगर बात करें, जहाँ पे जो सजेस्ट करती हैं कि बूढ़ा होने के बावजूद भी अभी भी यूएस में दम है और संभाल पा रहे चीज़ें, ये हमें दिखता है जापान में। जापान एक शांतिप्रिय कंट्री है क्योंकि एक हिस्ट्री रही है जहाँ पे न्यूक्लियर धमाके इसने झेले हैं, ठीक है। पूरे पूरी दुनिया में दो ही बार न्यूक्लियर मिसाइल अटैक हुआ है या न्यूक्लियर अटैक हुआ है और वो दोनों के दोनों जापान बेचारे पे हो रखे हैं, ठीक है। बुद्धिज्म को फॉलो करने वाला बेचारा छोटा सा कंट्री, आइलैंड नेशन, धरती के ऐसे कोने में रहता है जहाँ पर वैसे ही नेचुरल डिजास्टर इतने सारे आते रहते हैं, कभी फुकुशिमा डिजास्टर हो जाता है, अर्थक्वेक, सुनामी, पता नहीं क्या क्या झेलता रहता है। एटम बम भी इस बेचारे कंट्री ने ही झेले हैं, पर फिर भी बहुत शांतिप्रिय कंट्री है, राइट। शांतिप्रिय होने की वजह से इसने अपने डिफेंस एक्सपेंडिचर पर ज़्यादा खर्चा हमेशा कम ही किया। ये कहता है कि मैंने लड़ना ही नहीं जब, तो मैं एक्सपेंडिचर भी क्यों करूँ। यूएस अंकल सैम आके कहता है ओए सुन ले बात आराम से, चाइना बैठा है उधर, तो अपना डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ा दे, ठीक है। तो कॉन्सिक्वेंटली जापान ने इस बार अंकल सैम की मान ली, कहते ठीक है अंकल जी जैसा आप कह रहे हो कर लेते हैं, तो इसने डिफेंस एक्सपेंडिचर जो है ना अपना बढ़ा दिया। इसी के साथ साथ जो साउथ कोरिया है, ठीक है, साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल, ठीक है। साउथ कोरिया की कैपिटल है सियोल, ठीक है। वहां पर अब साउथ कोरिया की ऐसी हिस्ट्री है कि जापान, ये हम वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ते हैं, आजकल पेड बैचेस में भी चलती जा रही है, दिमाग में वही सब चीज़ें आती जा रही हैं। तो उधर क्या है, क्या था, हाँ, जापान एक्चुअली एशियन पावर होने के बावजूद भी एक कॉलोनियल पावर बन गया था, जिसने हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स को भी काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर किया था कि यार ये ऐसा वाइट मैन सुपीरियरिटी वाली कोई बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये यूरोपियन, ये गोरे लोग ही आ, कर सकते हैं रूल बाकी नेशंस के ऊपर, हम एशियंस में भी दम है। और इस चीज़ को कौन दिखा रहा है? जापान दिखा रहा है कि एशियन पावर होने के बाद भी देखो उसने कॉलोनियलिज्म फॉलो कर लिया, इंपीरियलिज्म भी फॉलो किया था। इंपीरियलिज्म और कॉलोनियलिज्म के बीच में जो डिफरेंस है वो कहाँ पे डिस्कस होगा? पेड बैच में, ठीक है। तो बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा, आज क्लास होगी शाम छः बजे, ठीक है। जो लोग एनरोल्ड हैं तो उनके साथ तो मैं ज़रूर मिलूंगा। चलो एनीवेज, अब यहाँ पर कोरिया उनके कॉलोनियल रूल में था। जैसे हम ब्रिटिशर्स से थोड़ा सा नफरत, थोड़ी सी, मतलब इतनी भी नफरत नहीं है, अब तो चीज़ें काफ़ी बदल गई, अब तो दमाद वाली बात हो गई है यूके के साथ, ठीक है। <laughs> लेकिन पहले किसी टाइम पे हम थोड़ा सा फील करते थे कि इन्होंने जितना बेड़ा गर्क किया है इंडिया का, सोने की चिड़िया को जितना लूटा गया है और किसी ने नहीं लूटा, तो कहीं ना कहीं कॉन्स्ट्रेंट्स या रिस्ट्रेंट्स या रिलेशंस स्ट्रेन्ड हुआ करते थे। सेम चीज़ साउथ कोरिया और जापान में भी थी, लेकिन अंकल सैम ने कहा कि भाई आप इनके साथ अगर ज़्यादा बना के नहीं रखोगे ना तो आप खुद सोच लो क्या होगा। पश्चिम में चाइना है, पूर्व में नॉर्थ कोरिया, ठीक है, तो वो ये दोनों फिर आपका सैंडविच यहाँ पर बना देंगे और खा जाएंगे। तो कॉन्सिक्वेंटली साउथ कोरिया ने जापान के साथ रिलेशंस अच्छे किए हैं पिछले कुछ सालों में, पिछले कुछ पिछले दो सालों में बल्कि ये रिलेशंस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो रहे हैं। वियतनाम वियतनाम के साथ यूएस के रिलेशन स्ट्रेन्ड थे, ये हम जानते हैं। वियतनाम वो जगह है जो ग्रेवयार्ड बन सकता था यूएस की, ठीक है, और जो मुंह काला कराया यूएस ने, ठीक है, अंकल सैम की जो बेइज्जती हुई है वियतनाम में, मूवीज भी बहुत बन रखी हैं। तो वियतनाम वो जगह है जिसने यूएस को ना अपनी जगह दिखा दी थी कि भाई जहाँ पे है वहीं रह, इधर जंगलों में आने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो वियतनाम में डिबेकल हुआ था, वहाँ पे भी वॉर हुई थी काफ़ी देर तक, बाद में रियलाइज़ हुआ था कि इनको हरा तो सकते नहीं, पैसा बर्बाद होता जा रहा है, तो चलो संधि कर लेते हैं, और फिर चले गए थे वहाँ से, ठीक है। वो अलग ही एक पूरी की पूरी कहानी है। तो वियतनाम के साथ जहाँ पे एक हिस्ट्री रही है कॉन्फ्लिक्ट की, और ऊपर से यहाँ पर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है जिसका आइडियोलॉजिकली यूएस के साथ हमेशा बत्तीस का आंकड़ा रहता है। कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म, ये दो पोल्स अपार्ट आइडियोलॉजीज हैं, और यूएस जनरली जो कोल्ड वॉर भी हुई थी वो आइडियोलॉजिकल वॉर थी, ठीक है, कम्युनिज्म के अगेंस्ट वो वॉर थी। तो वियतनाम के साथ भी पुराने जितने मसले थे उनको सॉर्ट आउट करके अब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इन्होंने साइन कर दी है। एशिया के रीजनल ग्रुपिंग्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है यूएसए, और ऑकस और क्वाड जैसी पार्टनरशिप्स भी इसने बनाई है। इवन इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर बन गया, होगा भी क्यों नहीं, चाइना के साथ डायरेक्ट बॉर्डर शेयर करता है। चाइना की अगर पावर को कोई डायरेक्टली चैलेंज कर सकता है, कोई बड़ा देश है, चाइना के बाद अगर कोई बड़ा देश माना जाता है एशिया में तो वो इंडिया ही है, ठीक है। और पाकिस्तान वो चाइना का लंगोटिया यार है पूरा, इंडिया ही है जो काउंटर कर सकता है चाइना को। तो इंडिया के साथ भी काफ़ी अच्छी खासी पार्टनरशिप इसकी बढ़ रही है। ताइवान जो बेचारा वैसे बड़ा परेशान रहता है, ठीक है, छोटा सा कंट्री है, सेमीकंडक्टर बनाता है, चिप्स बनाता है, कहता है ले लो मेरे चिप्स, ठीक है, बोले मेरे lips, I love semiconductor chips, right. तो अंकल सैम को चिप्स बड़े पसंद हैं, सेमीकंडक्टर वाले, दूसरे नहीं। तो इसलिए ताइवान की भी अलग ही एक स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी या स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस है यूएस के लिए। तो चाइना यूएस को तंग करने के लिए, ठीक है, यूएस के वो होता है ना चुंडी काटने के लिए, ताइवान की एयर स्पेस को वायलेट करता है। और यहाँ पर ना कि मान लो दूर बैठा है कोई, ठीक है, उसको जस्ट चिढ़ाने के लिए कि ये देख ये देख ये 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 न्यूक्लियर में था, ए ए ए ए, और ऐसे करके वापस इस तरह की हरकतें कर रहा है चाइना, ठीक है। बच्चों वाला कई बार ना बहुत बचकानी लगती है बातें कि ये बूढ़े बूढ़े बुजुर्ग लोग बैठे हुए हैं, सरकारें चला रहे हैं कंट्रीज की, और हरकतें देखो इनकी कि ए, ए अभी गिराऊं गिराऊं गिराऊं, ये कर रहे हैं, ठीक है। तो उस चक्कर में यूएस ने क्या किया, यूएस ने ना ताइवान को क्या, रुक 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 मैं तेरी हेल्प करता हूँ, इतना सपोर्ट कर रहा है ना ताइवान को मिलिटरीली, इतना ज़्यादा इन्होंने सपोर्ट और एड भेजा है कि कहता है कि अगर तूने गिराया, चाइना को सीधा बोल दिया कि अगर तूने गिराया तो तेरा भी हश्र ना बहुत बुरा होगा। तो ये जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या आप कह लो ना इन्वेजन करने की अगर चाइना ने कोशिश की, it is not going to be that easy. ठीक है, छोटा सा कंट्री है, मेनलैंड चाइना से दूर है, ठीक है, बहुत हो गया तेरा, अगर ज़्यादा इन्वेजन करने की कोशिश की तो चाइना भी रिटेलिएट करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। और इसमें अब देखो एशिया पे इतना ध्यान है तो यूक्रेन में ज़ेलेंस्की बेचारा ना ऐसे वही अपनी सूरत बना के कि यार देख ले इधर भी, तो वो कह रहा है कि देख भाई तू यूरोप में है, तो यूरोपियन पावर्स को कहा है कि देखो यार आपने ना नेटो नेटो केयर करके मेरा बड़ा पैसा खर्च करवा दिया, बहुत मैंने सिक्योरिटी आपको प्रोवाइड की, अब थोड़ी जिम्मेदारी अपनी खुद भी लेनी सीखो। तो हुआ क्या कि यूरोपियंस अब समझ गए हैं कि ठीक है अब आत्मनिर्भर भारत से हमें सीखना पड़ेगा कि खुद हमें रहना पड़ेगा। तो रशिया चाइना जहाँ पर इनको लगता था कि यूरोप जो है वो बहुत वीक हो गया है तो हम इन्वेड कर सकते हैं यूक्रेन पे और इनके जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ना इसमें कुछ कर नहीं पाएंगे ज़्यादा, तो एक्चुअली इस इन्वेजन की वजह से ना यूरोप अब यूनाइट हो गया काफ़ी हद तक, ठीक है। और यूनाइट होने की वजह से अब एक्चुअली यूरोप कोशिश कर रहा है कि ये यूक्रेन को थोड़ा थोड़ा सपोर्ट मिलता रहे। बट समस्या ये है कि यार ये ड्रैग्ड वॉर बड़ी गलत चीज़ है, बेड़ा गर्क होना था जो रिफ्यूजी क्राइसिस जो यूक्रेन से बच्चे जा रहे हैं, ऑर्फन्स हो गए हैं कई, और जो प्रॉब्लम होनी थी वो हो गई है, ठीक है। ये ऐसा तो है नहीं कि रशिया रुका है या सीज फायर हुआ है या वापस पीछे को जा रहा है, वो सोल्यूशन ही नहीं हुआ। तो यूक्रेन काफ़ी बुरी हालत उसकी यहाँ पर हो गई है। बट हाँ, यूरोपियन नेशंस यूनाइट हो रहे हैं और यहाँ पे कह रहे हैं कि रशिया के साथ टैकल करने में हम भी अपना डिफेंस एक्सपेंडिचर थोड़ा सा बढ़ाते हैं। फिनलैंड और स्वीडन स्वीडन ठीक है, ये बेचारे न्यूट्रल कंट्रीज होते थे पहले, इनको लगता था कि न्यूट्रल रह के ना सब चंगा सी, ठीक है, हमें कोई लेना देना ही नहीं, आपने लड़ना लड़ो, हम अपनी इकोनॉमी पर फोकस करेंगे। हाँ, अगर आपने संधि करनी हो तो हमारे कंट्री में आ जाना, चाय डिनर अच्छा बढ़िया एकदम अरेंज करेंगे, पैसे दे देना अपने, ठीक है, टूरिज्म और वीज़ा के पैसे ज़रूर दे देना। अब इनको लग रहा है कि यार <laughs> रशिया का कोई भरोसा नहीं, यूक्रेन छोटू से कंट्री को इसने उड़ा दिया, हमारी क्या हैसियत। और यूक्रेन का तो इनको लग रहा था यूएस बचाने आएगा, कहते इसको बचाने आया नहीं, और क्या कह रहे हैं कि नेटो का हिस्सा नहीं है इसलिए नहीं बचा रहे। कहते तो यार भाड़ में गई न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है, अब चलो नेटो ज्वाइन करते हैं तभी कुछ बात बन पाएगी, ठीक है, तभी बात यहाँ पर बन पाएगी। तो ये पूरा का पूरा मुद्दा है, ठीक है, जिसकी वजह से लग रहा है कि यूएस उतना भी कमज़ोर नहीं है, ठीक है, उतना भी कमज़ोर नहीं है जितना रशिया चाइना एटलीस्ट सोच रहे हैं। बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पर सजेशन ये आती है कि शायद थोड़ा बूढ़ा हो भी रहा है, ठीक है, जैसे कि अभी जो हमस कॉन्फ्लिक्ट हुआ है, ठीक है, और ये एक्सपैंड होने की जो पॉसिबिलिटी है, तो इसकी वजह से जो एक चेंजेस आ रहे हैं यूएस में, वो बता रहे हैं कि इसकी ना अंकल सैम बूढ़े हो गए, इनकी कैपेसिटी उतनी है, ठीक है। पहले 10-15 बच्चों को एक साथ संभाल लेते थे दुनिया के, अब है कि 10 बच्चों को संभाल पाएंगे लेकिन 5 को बोलेंगे यार तुम लोग उधर जाके खेलो, खेलो मतलब जिससे इनकी एम्यूनिशन इंडस्ट्री बूम होती है, राइट। ये चीज़ कहाँ से पता लगती है कि जैसे ही इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट आया है, यूएस की जो कांग्रेस है, जो बेसिकली वहाँ की पार्लियामेंट है, वो कह रही है कि यार ये यूक्रेन को ना ये जो एड पैकेज देना था ये रोक दो। मतलब कमाल है, see what kind of country is US कि एड पैकेज भेजना था वो रुकवा दिया है। और ये जस्टिफाई कर रहे हैं, वैसे तो यार कहना मुश्किल है, पहले तो पंगे नहीं लेने चाहिए थे, अगर लिए हैं और आपकी वजह से एक कंट्री का इतना बड़ा नुकसान हो गया है तो फिर थोड़ी जिम्मेदारी भी लेनी चाहिए। बट एनीवेज, यहाँ पे एड पैकेज यूक्रेन को भेजना था वो रोक दिया इनकी पार्लियामेंट यानी कि कांग्रेस ने, ठीक है, जो लेजिस्लेचर है इनका। इसी के साथ साथ इन्होंने कहा कि चाइना के ऊपर फोकस करो, इसको काउंटर करो, यूक्रेन में जो होना था वो हो गया, अब बाकी जगह पे कुछ और पंगा ना पड़ जाए तो उसमें पहले से ही तैयार करो। और इसराइल को कह रहे हैं सपोर्ट करो, ये जो नया कॉन्फ्लिक्ट बन रहा है इसमें फटाफट करो। अब इसराइल में जो इनका फाइट है ना हमास के साथ है, which is not a significant power given Israel वो कंट्री जिसने पांच पांच अरब नेशंस को भी एक साथ हैंडल किया हुआ है। तो यहाँ पे जब अब इसराइल वॉर में जीत ही जाएगा तो उसमें यूएस थोड़ा सा अपना सीना भी चौड़ा करने के लिए इधर फोकस कर रहा है। प्रेसिडेंट बाइडन पर्सनली इधर विजिट करने गए, ठीक है। रशिया चाइना वैसे बातें कर रहे हैं, सब कंट्रीज बातें कर रहे हैं, सॉलिडारिटी दिखा रहे हैं। बाइडन यहाँ पर लैंड हो गया, ठीक है, और अपनी सॉलिडारिटी इन पर्सन विजिट के साथ इन्होंने दिखाई है, ठीक है। इसी के साथ इनका ना एक और खतरा है कि डोनाल्ड ट्रंप अभी केस चल रहा है अंकल पे, डोनाल्ड अंकल पे, but he is very much likely कि इलेक्शन यार अगले जीत सकते हैं, ठीक है। बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन में ना ठीक है काफ़ी हद तक अच्छे काम भी उन्होंने किए हैं, थोड़े लिबरल हैं, बहुत ज़्यादा रेडिकल अप्रोच नहीं रखते, तो उसमें अगर बात करें थोड़ी इकोनॉमी ठीक हुई है, बहुत सारे ये जो मैंने थोड़े दिन पहले ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो फेल हो रहा था उसको भी एक ऑल्टरनेट उन्होंने स्ट्रैटेजी बताई है। तो फॉरेन पॉलिसी एक्टिव है, ठीक है, दुनिया में काफ़ी हद तक पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आइसोलेशनिज्म नहीं फॉलो कर रहे कि जहाँ पे मतलब America needs to focus inward, America को इनवर्ड अप्रोच रखनी चाहिए। इनवर्ड का मतलब होता है कि बाकी जगह टांग कम बढ़ाओ, जो भी फंडिंग ऐसे दिए रखी है ना उसको खींच लो, अपने ऊपर इधर फोकस करो घर पे, जो अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह बढ़ती जा रही है, ठीक है। डोनाल्ड अंकल कहते हैं कि climate change is a hoax, ठीक है, पेरिस ट्रीटी गई तेल लेने, हमें अपनी इंडस्ट्री बढ़ानी है, जॉब्स आ नहीं रही, आप लोग क्लाइमेट क्लाइमेट करते जा रहे हो। तो उनकी तो अप्रोच थोड़ी सी और तरह की है। पहलवान है यार, अल्टीमेटली रेसलिंग करते थे, तो he has certain this type this type of approach. तो अगर ट्रंप आ गया ना तो अब फिर क्या होगा कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पर Geopolitics में काफ़ी सारा इन्होंने हस्तक्षेप कर दिया पूरी दुनिया में, ठीक है, है ना, अमेरिका का अच्छा खासा रोल रहा है, रशिया यूक्रेन वॉर हो, अफगानिस्तान का भी तालिबान हो जो वापस आ गया है, राइट। अब इसराइल हमास में भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, अब यहाँ पर फिर यूएस पूरा इसराइल को बैक कर रहा है, गाजा स्ट्रिप में ह्यूमन क्राइसिस भी आ रखे हैं, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन भी हो रखी है। अब एकदम से डोनाल्ड ट्रंप आ गए, कहे कि नहीं नहीं बस आ जाओ वापस, सारे जने वापस आ जाओ, तो गंद डालकर उसको समेटना नहीं है, ये प्रॉब्लम है यहाँ पे, ठीक है। तो अंकल सैम की ना इसलिए बड़ी क्वेश्चनेबल है इनकी कैपेबिलिटी।
अब वो फैक्टर्स जो सजेस्ट करते हैं कि नहीं, यूएस अभी भी जो है ठीक ठाक कंट्री है, चीज़ों को संभाल सकता है और रिस्पॉन्सिबल नेशंस जैसे कि इंडिया, हमें यूएस के साथ पार्टनरशिप करके ग्लोबल ऑर्डर को वापस लाने की ज़रूरत है एक्चुअली, राइट। वो कैसे, वो कहाँ से पता लगती है कि पहली बात इस तरह की चीज़ें पहली बार नहीं हो रही। वियतनाम वॉर के समय पर, क्यूबन क्राइसिस के समय पर और भी ऐसे कई कॉन्फ्लिक्ट्स हो रखे हैं, इराक वॉर वगैरह के समय पर, जहां पर ये डाउट आता था कि यूएस में कॉन्फ्लिक्ट ये चल रहा है कि वो Geopolitics में इंटरेस्ट ज़्यादा ले कि अपने डोमेस्टिक कलेशों को संभालने में इंटरेस्ट ज़्यादा ले। तो उसने अपने नेशनल इंटरेस्ट को दुनिया में परसू करने का भी काम अच्छे से किया और डोमेस्टिक कॉन्फ्लिक्ट्स या डोमेस्टिक कॉन्ट्राडिक्शंस जो उसकी थी उसको भी अच्छे से हैंडल कर लिया। क्या ये बात सबको समझ लग गई है? ये क्या कह रहा हूँ, क्या ये बात सबको समझ लग गई है? एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे कि मान लो आ, नेपाल में अर्थक्वेक आया, ठीक है, हमने अब पैकेज भेजना है, तो एक बार तो दिमाग में आएगा ना कि यार हमारे अपने कंट्री में कितने लोग भूखे मर जाते हैं, हम दूसरे कंट्रीज को दान दे रहे हैं, इतनी कैपेबिलिटी है भी हम में कि नहीं, राइट। ये कॉन्ट्रडिक्शन है इंटरनल। और एक्सटर्नल इंटरेस्ट हम नेपाल के थ्रू कैसे परस्यू कर रहे हैं कि नेपाल एक तरह से यार जो भी कहो है तो बफर स्टेट ना बिटवीन चाइना एंड इंडिया, तो नेपाल का भी थोड़ा फ्रेंडली होना अच्छी बात ये, पीसफुल रहेगा तो सही रहेगा। तो हमने फिर इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस भी मैनेज की कि ऐसा नहीं है कुछ फंड्स हमने रखे हुए हैं दूसरे कंट्रीज़ की एड के लिए और ये ज़रूरी हैं, उनको एड देने से भी हम अपने लोगों का फ़ायदा कर रहे हैं, नहीं तो अगर चाइना की ऐसे इन्वेजन या कुछ भी ऐसे गड़बड़ होती है वो ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है, राइट। और foreign policy, active foreign policy से नेशनल इंटरेस्ट भी परसू कर रहे हैं, तो सेम चीज़ यूएस ने भी कई बार कर चुका है, अभी भी संभाल लेगा ऐसा लग रहा है। दूसरी चीज़, यूएस की इकोनॉमी अभी भी दुनिया में डोमिनेट करती है, twenty four percent of global GDP US का है। हाँ, एंग्लोस्फेयर यानी कि वेस्टर्न नेशंस का शेयर जो है जीडीपी में वो कम जरूर हुआ है, लेकिन इसका रीजन जो है ना वो ये है कि यूरोपियन नेशंस की जीडीपी कम हुई है, नॉट यूएसए। यूएस में उतना डिक्लाइन नहीं आया। In fact post Covid recovery में यूएस अच्छा कर रहा है और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, जिसको हम डिस्कस भी कर चुके हैं, बाइडनॉमिक्स नाम से एक एडिटोरियल आया था, वी डिस्कस दैट एडिटोरियल, तो उसमें पता लग रहा है कि बाइडन अच्छा कर रहा है, इकोनॉमिक फ्रंट पे अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। तो उस लिहाज से यूएस की इकोनॉमी अभी स्ट्रांग है। और कोई भी चीज़ करनी है ना, आपकी जेब में पैसा होगा ना तभी चीज़ें होती हैं। मैं ठीक बोल रहा हूँ कि गलत बोल रहा हूँ? Tell me in the comment section. जब हमारी जेब में पैसा होता है तभी हम अपनी तैयारी ठीक से कर पाते हैं। ये किताबें वगैरह लेने के लिए भी तो पैसा चाहिए। मान लो सेल्फ स्टडी भी कर रहे हो, इंटरनेट वो तो चाहिए, आठ सौ रुपये हज़ार रुपये ये वाईफाई देना पड़ता है खर्च किराया, ठीक है, रेंट रूम का वो सब जाता है, तो पैसा तो चाहिए। तो यूएस की जीडीपी अगर अच्छी होगी तो ये सारी चीज़ें अफोर्ड कर पाएगा। ये जो इतना सारा खर्चा कर रखा है ना, यू ये जापान को एड, ताइवान को एड देना, ठीक है, जापान में ये सब उसको कन्विंस करना, ठीक है, <laughs> वॉर के टाइम पर बाइडन अब इसराइल में गया वहाँ पे, है ना, तो ऐसा तो है नहीं कि पैदल गया होगा, राइट। जहाज़ में जाएंगे, जहाज़ भी उनका कोई ऐसे छोटा मोटा तो है नहीं, अच्छा खासा फ्यूल ईंधन वो सब कंज्यूम करता है, तो पैसे होंगे तो ये सब कर पाएंगे। तो इकोनॉमी अच्छी खासी है, ये खर्चे मैनेज हो जाएंगे इनसे, राइट। इसी के साथ साथ मिलिट्री इनकी अभी भी बहुत स्ट्रांग है। यूएस का जो डिफेंस का खर्चा है वो एक तरफ, और अगले दस कंट्रीज मतलब टॉप डिफेंस खर्च करने वाला यूएस ही है, ठीक है। और बाकी के जो टेन कंट्रीज है ना, उन सब का खर्चा कंबाइन कर दो तब भी यूएस का काफ़ी ज़्यादा है। और इन कंट्रीज में इंडिया और चाइना जैसे कंट्रीज भी आते हैं, तो यूएस काफ़ी ज़्यादा खर्चा करता है डिफेंस के ऊपर, तो मिलिट्री माइट इसकी काफ़ी ज़्यादा है। इसी के साथ साथ पूरी दुनिया में सबसे एक्टिव डिप्लोमेसी अगर किसी की रही है आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, तो वो यूएस की रही है, राइट। यूएस ने बहुत एक्टिव डिप्लोमेसी दिखाई है। रिसेंट इसकी एग्जांपल हमें गाजा और इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट में देखने को मिलती है, जहां पर बाइडन पर्सनली जाके गए हैं, ठीक है। बाकी कंट्रीज बातें कर रहे हैं, बाइडन ने पर्सनली वहां पर जो सेटिंग करनी थी ना कि क्या क्या स्टेक्स हैं, हम कैसे हेल्प करेंगे, बदले में हमें क्या चाहिए, वो सब बातें हो चुकी हैं, ठीक है। पता नहीं लगेंगी ऑफकोर्स किसी को, राइट, बट ये बातें सारी हो चुकी हैं in the national interest of USA, right. तो यहाँ से ये फैक्टर्स बताते हैं कि अंकल सैम इतने भी ओल्ड नहीं है, अपने इंटरेस्ट का ध्यान वो रख लेंगे, बाकी दुनिया का क्या होगा ये थोड़ा सा सवारी अपने सामान की खुद जिम्मेदार है, तो वो कंट्रीज को भी थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब कुछ हाँ सिपरी रिपोर्ट से पता लगता है आर्म्स एंड एम्यूनिशन के बारे में। Very good Gautam, yes, SIPRI report वहां से पता लगता है बिल्कुल, ठीक है। चलो ठीक है, सी राजा मोहन साहब का आर्टिकल डिस्कस कर लिया, चलें आगे बताओ। देखिए ये ये ना सेटिस्फैक्शन नहीं मिलती जब इनका आर्टिकल आए और डिस्कस ना करें हम, राइट। तो ये हो गया। अब राजा मोहन साहब का आर्टिकल डिस्कस हुआ है, बड़े अच्छे से आप समझ चुके हो। एक रिमाइंडर देना सबको बस, ठीक है, छोटा सा रिमाइंडर। तैयारी कर रहे हो बहुत अच्छी बात है, खुद से कर रहे हो और भी अच्छी बात है, लेकिन अगर खुद से करने में टाइम ज़्यादा लग रहा है, समझ नहीं आ रहा, कन्फ्यूजन बहुत आ रही है, पता नहीं लग रहा कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही है भी कि नहीं, तो वो अच्छी बात नहीं है। उस चीज़ में अगर आप सही से एक नो नॉनसेंस अप्रोच के साथ टाइम बाउंड तरीके से अपनी तैयारी कंप्लीट करना चाहते हो, studyiq का P two I G S batch है। क्लासेस इसकी स्टार्ट हो गई थी ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को, ओरिएंटेशन हुई है और कुछ थोड़ी सी हमने पढ़ाई स्टार्ट की है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर तरीके से अपनी तैयारी आगे बढ़ाना चाहते हो, पूरे सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हो और कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम देना चाहते हो, तो ये बैच आपके काफ़ी काम आ सकता है। CSLIVE कोड अगर अप्लाई करोगे तो देखो दशहरा डिस्काउंट तो अब नहीं चल रहा, बट हाँ इस कोड से अभी भी जो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अपनी वैलिडिटी और अपनी नीड के हिसाब से आप सिल्वर, गोल्ड या प्लैटिनम, ठीक है, ये तीन बैचेज हैं, this is silver, this is gold and this is platinum. Validity के हिसाब से इसमें आप एनरोल कर सकते हैं, राइट। बहुत से एस्पिरेंट्स का एक डाउट है, वो यहीं पे मैं क्लैरिफाई कर दूं। यार बहुत से लोग सोच रहे हैं कि ये 2024 के हिसाब से ये बैच नहीं है, ऐसा नहीं है। देखो 2024 में ना बहुत अच्छे से समझ लो कि क्या चीज़ ज़रूरी है। ये जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं ना उनको भी मैं ये क्लियरली बता दूं कि 2024 की अप्रोच आपकी क्या होनी चाहिए। देखो एग्जाम कब है, ट्वेंटी सिक्स्थ मई को, मई एंड में मान सकते हैं 26 मई को अगर एग्जाम है, जिसका मतलब है कि मई का पूरा मंथ आपके पास है, मई के 25 दिन आपके हाथ में है, ठीक है। तो मई का मंथ है, इससे पहले अप्रैल आता है, वो भी आपके पास है, राइट। मार्च है, फेब है, फेब में नोटिफिकेशन आ जाएगी, और जनवरी है, ठीक है। तो आपके पास प्री की तैयारी के लिए एक दो तीन चार पांच महीने डेडिकेटेड हैं। पांच महीने कितने डेज हो जाते हैं? लगभग अप्रोक्सीमेटली 150 डेज, राइट। तो ये जो बैच है इसमें फो, देखो फोकस क्या है। फोकस ये है कि जनवरी तक, जनवरी से फरवरी तक आपका पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, ठीक है। ज्योग्राफी में एनवायरनमेंट के भी कुछ सेक्शंस आ जाते हैं, इनको कहते हैं बिग फोर। बिग फोर का मतलब ये होता है कि अगर इन सब्जेक्ट्स के ऊपर ग्रिप अच्छी है, सॉलिड है, तो फिर इन पांच महीनों में जो छोटे छोटे से कंपोनेंट्स है ना, आईआर हो गया, मैप्स हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया, वो मैनेज हो जाते हैं क्योंकि उनकी ओरिएंटेशन करंट ओरिएंटेड रहता है, राइट। तो न्यूज़पेपर्स के थ्रू तो हम वैसे Current Affairs कर रहे हैं, प्लस यहाँ पर एक्स्ट्रा कर लेंगे, वो कंसोलिडेट हो जाएगा। तो ये बिग फोर आपके जो मेन कोर कंपोनेंट है प्री के लिए, वो यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। तो प्री विद क्रैश कोर्स, ठीक है, यहाँ पर आपका एक क्रैश कोर्स भी स्टार्ट हो जाएगा, जहां पे एक तो इन कंपोनेंट्स की रिवीजन होगी from prelims point of view, plus जो दूसरे कंपोनेंट्स हैं IR, schemes in news, right, places in news, maps in news, economic budget survey, वो यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे। तो 2024 का प्रीलिम्स, क्योंकि इसका क्रैश कोर्स मिल रहा है तो उसके लिए भी ये टारगेटेड है। प्री अगर क्लियर हो गया तो जो मेंस एक्सक्लूसिव कंपोनेंट्स हैं जैसे कि world history, ethics, post independence, security और डिजास्टर मैनेजमेंट, ये वाले कंपोनेंट्स प्री के बाद हैंडल हो सकते हैं, राइट, इसको हैंडल किया जा सकता है। प्लस जिनका प्री क्लियर हो रहा है वो हमारे साथ रेजिडेंशियल प्रोग्राम में रहेंगे, तो ऑब्वियसली एक्स्ट्रा अटेंशन मिलेगी उन्हें, तो उनकी तैयारी तो उनको बिल्कुल फिक्र करने की जरूरत नहीं है। हमने इतना कंटेंट, कंसाइज्ड कंटेंट आपकी प्रिपरेशन के लिए और आपसे इतनी प्रैक्टिस करवा देनी है कि ये कंपोनेंट्स ना केवल प्री के बाद हैंडल हो जाएंगे, बल्कि कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आपको पता होगा कि मैंने टैकल कैसे करना है, ठीक है। तो it is very much valid for 2024 exam as well. और 2024 वालों के लिए जो बेस्ट पैकेज रहेगा, वैसे तो सिल्वर में वो एनरोल कर सकते हैं, बट क्योंकि थोड़ी सी पॉसिबिलिटी रहती है कि what if मुझे 25 का भी देना पड़ जाए, तो मेरी यही सलाह रहेगी कि आप गोल्ड में एनरोल करें, क्योंकि इसकी वैलिडिटी 2026 के अप्रैल तक रहेगी। तो अच्छा खासा टाइम भी मिल जाएगा, रिविजन मिल जाएगी और सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर थर्ड आई एंगल हम कवर करते हैं। मैंने आपको कहा था कि थर्ड आई एंगल भी कवर करूंगा, तो let us cover third eye angle. Third eye angle में सबसे पहले नेटो के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। NATO stands for North Atlantic Treaty Organization, एक मिलिट्री अलायंस है, यूएस ने इनिशिएट किया था along with Canada and various western European countries. Washington में ये ट्रीटी साइन हुई थी अप्रैल 1949 में, जिसके बाद नेटो आ गया था और इसका ऑब्जेक्टिव था कि यूएसएसआर को हमने काउंटर करना है, एक कलेक्टिव सिक्योरिटी और डिफेंस क्रिएट करनी है। आज की डेट में इसमें 31 मेंबर्स हैं, राइट, 31 मेंबर्स हैं और Finland is the latest member to join NATO.
Right. Finland is latest member to join NATO. Sweden भी कोशिश कर रहा है, नवंबर तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है, बट let us सी कि क्या होता है। टर्की ने बेसिकली रास्ता रोक के रखा हुआ है, राइट। हेडक्वार्टर्स जो नेटो के हैं वो ब्रुसेल्स में है। ब्रुसेल्स कहाँ पे? बेल्जियम की कैपिटल है। नेटो की जो फंडिंग होती है वो इसके मेंबर्स करते हैं, जहां पर यूएस सबसे ज्यादा डोमिनेट करता है इसकी फंडिंग में, और टू थर्ड फंड्स जो हैं वो यूएस प्रोवाइड करता है, ठीक है। टू थर्ड, टू, नहीं, टू थर्ड नहीं, थ्री फोर्थ, ठीक है। थ्री फोर्थ फंड्स जो हैं वो यूएस के द्वारा आते हैं, तो ये इसकी फंडिंग है। नेटो के साथ साथ क्वाड की भी बात की गई थी, तो क्वाड ये है India, US, Australia and Japan, ठीक है। ये है Quad, India, Japan, US, Australia, right. Pacific Ocean and Indo Pacific region में हेजिमनी बनाने के लिए और चाइना को काउंटर करने के लिए ये एक अलायंस बनाई गई थी, राइट। तो इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और जापान के बीच में एक अलायंस है। इन चारों कंट्रीज में जो कॉमन बात है वो क्या है कि ये डेमोक्रेटिक नेशंस हैं, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को अप्रिशिएट करते हैं, और क्योंकि चाइना, रशिया जैसे कंट्रीज, इवन नॉर्थ कोरिया जैसे कंट्रीज, ये डेमोक्रेटिक नहीं है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं क्या बिल्कुल नहीं है, कहने को हैं बट इलेक्शंस वगैरह शैम है वहाँ पे। सो कॉन्सिक्वेंटली ये वो वैल्यूज हैं जो इन दो, इन सभी, इन चारों कंट्रीज को आपस में जोड़ के रखती हैं, शेयर्ड वैल्यू है, ठीक है। मैरीटाइम ट्रेड ये मानते हैं कि अनहिंडर्ड होना चाहिए, एक सी लेन जो है किसी के पापा की जायदाद नहीं है, राइट। साउथ चाइना सी किसी के पापा की नहीं है, सब जनों को जो भी इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से एग्रीमेंट है उसके हिसाब से उसे फॉलो करना चाहिए, राइट। तो ये इन सभी को क्लोज लेके आती है। एम इसका है कि ये जो पैसिफिक रीजन है ये फ्री रहे, ओपन रहे और तरक्की करता रहे, ऐसा नहीं कि कोई एक ही कंट्री इसमें डोमिनेट करे जैसे कि चाइना, राइट। तो इसलिए इस क्वाड को बनाया गया था। आइडिया सबसे पहले इसका शिंजो एब ने दिया था 2007 में, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को चाइना से जब धमकियां मिली थी थोड़ी सी तो ऑस्ट्रेलिया डर गया था और इसने ये ज्वाइन नहीं किया था। इसके बाद 2017 में जाकर ईस्ट एशिया समिट के साइडलाइंस के ऊपर इन चार कंट्रीज ने, राइट, दोबारा ये अलायंस फॉर्म कर दी। तो Modi ji, Shinzo Abe, Donald Trump ये लोग बैठे थे एंड ऑस्ट्रेलिया के भी पीएम वहाँ पर थे, तो इन्होंने वहाँ पर इसको रियलाइज़ किया, ठीक है। तो ये क्वाड से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हैं, काम आ सकते हैं, इस पर सवाल बन सकते हैं। अब चलते हैं पार्लियामेंट की तरफ नई दिल्ली में, वहां पर महुआ मोइत्रा का क्या केस बन रहा है उसको समझते हैं। काफी भसड़ मचा हुआ यार इस चीज पर, राइट। तो एलिगेशंस ये हैं कि महुआ मोइत्रा ने अडानी ग्रुप को टारगेट करते हुए कुछ सवाल पूछे थे पार्लियामेंट में, राइट। अब पार्लियामेंटेरियन होते हुए ये अधिकार बिल्कुल है कि आप जनता को रिप्रेजेंट कर रहे हो, जनता के कुछ सवाल हैं जो वो सरकार से करना चाहते हैं तो अपने एमपी के थ्रू वो सर, सवाल पूछ सकते हैं। इवन आपको भी अपने जो भी आसपास अपने एमपी आपके हैं उनको चिट्ठी भेजकर या अपना जो भी सवाल बनता है सरकार से वो मुद्दा उनके साथ शेयर करने का अधिकार है। आफ्टर ऑल वोट कर रहे हो आप, राइट। अब हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि जनता ये नहीं समझती, वोट देते टाइम वो रबड़ी और कुलचा खा के सेटिस्फाइड हो जाती है और वोट दे देती है। उसके बाद क्या आपके सवाल पहुंच रहे हैं पार्लियामेंट में या नहीं, इसकी अवेयरनेस नहीं है। अगर हमारी जनता पढ़ी लिखी होती तो वोट इस आधार पर दिया जाता कि आपका एमपी आपके मुद्दों को लेकर कितना रिसेप्टिव है, सुनता भी है कि नहीं, कि गायब रहते हैं, ना पार्लियामेंट जा रहे हैं, ना अपने घर पे वहां पर मिलेंगे जो सरकारी बंगला मिल रखा है एज अ पार्लियामेंटेरियन, राइट, वो पता नहीं लगता, ठीक है। तो ये जनता की कहीं ना कहीं गलती है और इन लोगों को भी ये भी शान है, इनको पता है कि जनता कैसी है, ठीक है। और ये कहा जाता है कि nation gets a leader it deserves, right, या फिर लोग get their representatives what they deserve, ठीक है। तो क्योंकि लोग भी ऐसे हैं इसलिए इलेक्शंस के टाइम पर ये फिर से एक्टिव हो जाते हैं, फिर हाथ जोड़ के आएंगे कि हाँ जी हाँ जी आपका ये काम कर दिया, वो काम कर दिया, ये सड़क बन गई, वो सड़क बन गई, मोहल्ले साफ करवा दिए, राइट, और उसके बाद किसी को भी लेना देना नहीं, राइट। तो यहाँ पर यहाँ पर ये दिक्कत आती है। तो जनता पढ़ी लिखी हो तो समस्या नहीं आती। अब महुआ मोइत्रा ने जो सवाल पूछा उसमें कहीं ना कहीं कोई उल्लंघन नहीं है एज सच, पूछने का अधिकार है, लेकिन मुद्दा तब आ गया जहां पर एक व्यक्ति ने, ठीक है, ये व्यक्ति का नाम है दर्शन हिरंदानी, इन्होंने एक एफिडेविट एक एफिडेविट ये लिखा है और कहा है कि इन्होंने पैसे लेकर मुझसे सवाल बनवाया, राइट। तो bribe for asking questions in parliament, ये बहुत सीरियस क्वेश्चन बन गया, ठीक है, ये एक बहुत ज्यादा सीरियस मुद्दा बन गया है, राइट। तो इसी को हमने क्या करना है, एनालाइज करना है, राइट। तो let us analyse this मुद्दा, राइट। तो यहाँ पर जो मेन सवाल बन रहे हैं इस पूरे के पूरे मामले में उसको देखते हैं और उसी के थ्रू हमें काफी चीजें पता लग जाएंगी। मैं टू मिनट्स का थोड़ा सा पॉज लेता हूँ, एक बार कमेंट्स देख लूँ आपके कि क्या क्या आ रहे हैं। हम्म ठीक है, काफी लोगों ने आर्टिकल को पढ़ रखा है तो आपको मेन सवाल और मुद्दे पता हैं। अब देखो यार, जो इस तरह की एक्यूजिशन को के मामले लेते हैं वो दो कमेटीज आती हैं सामने, एक एथिक्स कमेटी, एक प्रिविलेज कमेटी, राइट। जो सीरियस, ज्यादा सीरियस और ग्रेविटी वाले मामले होते हैं ना, वो प्रिविलेज कमेटी के पास जाते हैं, लेकिन जो थोड़े कम सीरियस मामले होते हैं जिनकी ग्रेविटी थोड़ी कम होती है वो एथिक्स कमेटी के पास आ जाते हैं। तो ये मामला एथिक्स कमेटी को दिया जा रहा है, राइट। तो इसमें अब क्यों दिया जा रहा है एग्जैक्टली ये तो वही जाने जिन्होंने दिया है, लेकिन हम एक बार एनालिसिस करेंगे कि क्या पैरामीटर्स को देखा जाता है वाइल डिस्कसिंग और while drawing this conclusion that which committee should take up this such cases, right. तो देखो, ब्राइब लेना सीरियस इशू है और ऐसी चीजें प्रिविलेज कमेटी को लेनी चाहिए थी, ठीक है, लेकिन यहाँ पर गड़बड़ है और ये सवाल बनता है कि क्या ऐसा केस क्या पहले कभी हुआ था, ताकि हम ये प्रेसिडेंट देख सकें कि इस तरह के केस में एथिक्स कमेटी का ही रोल आता है। तो जवाब ये है कि ऑनलाइन सबमिशन जो है ना क्वेश्चंस की, ठीक है, ये जो क्वेश्चन था ये ऑनलाइन ये ऑनलाइन सबमिशन जो है क्वेश्चंस की, ठीक है, ये सिस्टम अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है। रिसेंटली स्टार्ट होने की वजह से अभी तक ऐसे मामले कम आए हैं, ये वन ऑफ द फर्स्ट मामला ही है जो सबके सामने आया है, राइट। अब ये है कि क्योंकि एमपीज सीमिंगली बिजी होते हैं तो उनके बिहाफ पर कोई और भी क्वेश्चन डाल सकता है, ठीक है, उनका कोई सबॉर्डिनेट भी क्वेश्चन डाल सकता है, लेकिन एमपी को साइन करने पड़ते हैं, इलेक्ट्रॉनिकली साइन होते हैं, वो वेरीफाई होते हैं, तो फिर वो प्रोसेस होते हैं। तो ऐसा ये प्रॉब्लम नहीं है कि किसी दूसरे ने क्वेश्चन डाले, वो डाल सकता है, लेकिन ब्राइब ली ये सब ये प्रॉब्लम है, ठीक है। तो वही एथिक्स कमेटी ये जांच करेगी कि ब्राइब आई तो किस फॉर्म में आई, कहाँ से आई, किस रूट से आई, तब फिर हमें और क्लैरिटी इसके बारे में मिलेगी, राइट। क्या कोई ऐसा रूल है पार्लियामेंट में जो कि मना करता है अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड शेयर करने से, क्योंकि ये बड़ी सेंसिटिव चीज़ है, पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स हो रही है, क्या लॉगिन आईडी पासवर्ड शेयर किया जा सकता है? तो ऐसा रूल नहीं है, ठीक है। ये अगेन इसमें यही आर्ग्यूमेंट है कि सिस्टम नया आया है तो ऐसा रूल नहीं है। अगर पार्लियामेंट कोई ऐसा रूल बना देती है तो पार्लियामेंटेरियंस को भी क्लैरिटी मिल जाएगी और ऐसे केस दोबारा नहीं होंगे। प्रोसीडिंग किस तरह से चलेंगी अब, ठीक है, कमेटी क्या है बुलाएगी, ठीक है, कल बेसिकली या कल बुलाया था, तो क्रॉस एग्जामिन करने का अधिकार होगा जिस मेंबर के ऊपर एक्यूजेशन लगी है, राइट। इसी के साथ साथ स्पीकर की या प्रिजाइडिंग, अगर राज्यसभा में है तो वहां पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो हैं उनकी परमिशन लेकर ये अपना वकील भी साथ लेके जा सकती हैं और वकील दूसरी साइड की एक्यूजेशन और क्लेम्स को क्रॉस एग्जामिन कर सकते हैं, ठीक है। अगर क्रॉस एग्जामिनेशन में पता लगता है कि ये तो फॉल्स एक्यूजेशन है, कोई इसमें सिर पैर है ही नहीं, तो वहां पर फिर मामला वहीं पर रफा दफा हो सकता है, ठीक है। बट अगर लगता है कि नहीं वजन है तो फर्दर फिर जो कमेटी है उसकी डिटेल्ड इंक्वायरी करती है। टाइम कितना इसमें लगना चाहिए इसके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं दी गई एज पर द रूल्स, लेकिन नॉर्मली दो महीने का वक्त लगता है, ज़्यादा भी लग सकता है, एक्सटेंशन ली जाती है उसके लिए, ठीक है, लेकिन कोई फिक्स टाइम लिमिट नहीं दिया गया। ये पोटेंशियल एमसीक्यू की स्टेटमेंट बन जाती है कि क्या कोई टाइम लिमिट फिक्स है एथिक्स कमेटी द्वारा to take a decision? The answer is no. Usually two months में कर देते हैं, बट ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, ठीक है। अब पनिशमेंट इसमें क्या मिल सकती है, तो कमेटी जो है वो सिर्फ रेकमेंड कर सकती है पनिशमेंट, राइट, सिर्फ रेकमेंड कर सकती है, जैसे कि सस्पेंशन कुछ दिनों के लिए, राइट। अब ये रिकमेंडेशन, सस्पेंशन ये सिर्फ रेकमेंड कर सकती है, ये रिकमेंडेशन हाउस के सामने जाएगी, ठीक है, जिस भी हाउस में ये एमपी हैं वहां पर जाएगी, फिर हाउस ये डिसाइड करेगा कि क्या वो एग्री करेगा, ठीक है, पनिशमेंट से और चार्जेस से, या फिर वो ऐसे भी कर सकते हैं कि हाँ एथिक्स कमेटी की जो फाइंडिंग्स हैं हम उससे तो एग्री करते हैं, लेकिन पनिशमेंट हार्श है तो हम थोड़ा सा लीनियंट व्यू रखना चाहते हैं, पनिशमेंट कम कर दो, सस्पेंड ना करो, कोई और फाइन लगा दो इन पे, ठीक है, ये चीज़ रहती है। अब यहाँ पर यह भी सवाल बनता है कि जब ऐसा करप्शन ही है ये कहीं ना कहीं ऐसी एलिगेशन किसी डिपार्टमेंट में आती है तो पहले डिपार्टमेंट की, कोई सरकारी डिपार्टमेंट है तो वहां पर विजिलेंस होती है हर डिपार्टमेंट में, ठीक है, तो विजिलेंस पहले उसकी इंक्वायरी करती है, ठीक है, विजिलेंस उसकी इंक्वायरी करती है, राइट। लेकिन अगर पार्लियामेंट में ये चीज़ जाती है, एथिक्स कमेटी देख रही है, तो क्या, और विजिलेंस बाद में सीबीआई को भी ये मामला दे सकती है, तो क्या पार्लियामेंट देती है सीबीआई को? जवाब है नहीं, ठीक है, जवाब है नहीं। हाँ जी, वोटिंग से, पार्लियामेंट वोटिंग से डिसाइड करती है भाई, जवाब है नहीं, राइट। तो इसमें एथिक्स कमेटी के पास इस तरह का मैंडेट नहीं है, राइट। इसमें अब कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता, राइट। तो इसमें ये कहा गया है कि क्योंकि एथिक्स कमेटी जो है उसमें रूलिंग पार्टी और जनरली पार्लियामेंट्री कमेटीज में ना रूलिंग पार्टी के मेंबर्स डोमिनेट करते हैं। एथिक्स कमेटी की भी अगर बात करें तो इसमें लोकसभा में पंद्रह मेंबर्स होते हैं, राज्यसभा में दस मेंबर्स होते हैं और रूलिंग पार्टी या रूलिंग अलायंस की डोमिनेशन रहती है। तो वो कहते हैं कि ऑपोजिशन को टारगेट करने के लिए ये मिसयूज हो सकता है और ऐसा जो मामले हैं वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड भी हो सकते हैं। लेकिन जानकार और जो इसकी सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो यही कहते हैं कि ये कन्वेंशन चलती आ रही है, ट्रेडिशन चलती आ रही है कि जब भी कमेटी बनती है तो वहाँ के मेंबर्स पार्टीशन लाइन से ऊपर उठ के अपना निर्णय लेते हैं। अभी भी वही होगा, तो इतना इनसिक्योर होने की जरूरत नहीं है, बट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की पॉसिबिलिटी जरूर है, राइट। अब सवाल ये भी बनता है कि क्या एमपी कोर्ट में जा सकता है अगर एथिक्स कमेटी ने कोई फैसला किया, क्या उसके खिलाफ अपील की जा सकती है? तो देखो, अगर मेंबर को एक्सपेल किया जाता है, जो कि एथिक्स कमेटी कर सकती है, रिकमेंड कर सकती है, ठीक है, एक्सपेल कैन बी रिकमेंडेड, ये नोट कर लो, राइट। अगर एक्सपेल करने की बात आती है, ठीक है, उस केस में it can be challenged, right. और ये चैलेंज जो है ना, इसमें कोर्ट्स के पास लिमिटेड पावर रहती है। इसमें सिर्फ इन इस आधार पर हम कोर्ट्स जो हैं अपना डिसीजन ले सकते हैं कि क्या ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, कोई इलीगैलिटी आई है प्रोसेस के अंदर, राइट, या नेचुरल जस्टिस, नेचुरल जस्टिस का डिनाइल मतलब कि सामने वाले को उसकी सुनवाई का मौका ही नहीं दिया गया, तो यहाँ पर एक समस्या आ जाती है। इस केस में केवल कोर्ट को अपील किया जा सकता है, ठीक है। अब एथिक्स कमेटी, ठीक है, ये तो सवाल हो गया। अब एथिक्स कमेटी क्या है इसके ऊपर थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं, राइट। इसी केस के चलते एथिक्स कमेटी भी लाइमलाइट में आ गई है। ये एक एडहॉक कमेटी थी, बीस साल पहले बनी थी, राइट। एंड जो मिसकंडक्ट है हल्के केसेस में उसका एनालिसिस, उसका विश्लेषण बेसिकली ये करती है, राइट। इसके जो मेंबर्स होते हैं ये एक साल के लिए बनते हैं। This is a potential MCQ statement. एक साल के लिए इसके मेंबर्स अपॉइंट करते हैं और वो कौन अपॉइंट करता है? प्रिजाइडिंग ऑफिसर। लोकसभा के केस में स्पीकर, राज्यसभा के केस में it's the chairman of Rajya Sabha, right. आज की डेट में इस वक्त जो एथिक्स कमेटी के हेड हैं लोकसभा में वो हैं बीजेपी के कौशाम्बी से एमपी विनोद कुमार शंकर, राइट। अब इसका थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं, ठीक है, इसकी हिस्ट्री को लेकर, राइट, इसकी हिस्ट्री और क्या इसकी बैकग्राउंड है। तो जो एथिक्स कमेटी का सबसे पहला आइडिया था वो आया था जब प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की कॉन्फ्रेंस हुई थी दिल्ली में 1996। उस टाइम के वाइस प्रेसिडेंट के आर नारायणन ने एथिक्स कमेटी राज्यसभा में 1997 में इंस्टीट्यूट कर दी थी। इन 1997 राज्यसभा की एथिक्स कमेटी बन गई थी। तो ये एक पोटेंशियल सवाल है, राज्यसभा लोकसभा में से राज्यसभा की एथिक्स कमेटी पहले बनी थी। इसका काम था कि मॉरल और एथिकल कंडक्ट जो है मेंबर्स का, उसके अगर केसेस आते हैं टाइम टू टाइम वो आप एनालिसिस करेंगे। जैसे किस तरह के केस आ जाते थे कि जैसे मेंबर पार्लियामेंट को ना कुछ प्रिविलेज मिलते हैं और उनके स्पाउस को भी प्रिविलेज मिलते हैं, तो कुछ ऐसे मेंबर पार्लियामेंट, ठीक है, अब उनके अफेयर होते हैं मान लो, तो वो अपनी गर्लफ्रेंड को वाइफ बताकर वो प्रिविलेज दिलवा दें, राइट। या फिर कोई और है प्रिय उनकी, उसको वाइफ बताकर प्रिविलेज ले लें, राइट। तो वो इस तरह के केस यहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं। अब यहाँ पर ये हल्के केस होते हैं कि जैसे कहीं पे विजिट करने जाना था तो वाइफ को वो प्रिविलेज, गर्लफ्रेंड को प्रिविलेज दिलवा दिए, ठीक है, या मिस्ट्रेस है तो उसको प्रिविलेज दिलवा दिए, वहां तक ठीक है। अब अपनी वाइफ के पासपोर्ट के ऊपर अपनी गर्लफ्रेंड को ले गए, ये ज़्यादा ग्रॉस मिसकंडक्ट है। पासपोर्ट एक्ट के अंडर ये एक क्राइम बन जाता है। इस तरह के मुद्दे जो हैं ये प्रिविलेज कमेटी फिर डिस्कस करती है, ठीक है। लोकसभा की एथिक्स कमेटी की अगर बात करें तो ये एथिक्स कमेटी थर्टींथ लोकसभा के टाइम पर आई थी, right, two thousand, around two thousand two, I will have to check it once, I think ये 2002 पे आई थी जब Bal Yogi was a speaker, right. कोई भी, अब इसमें कंप्लेंट्स कैसे होती है एथिक्स कमेटी में, कोई भी इंसान, आप और हम जैसे लोग भी एथिक्स कमेटी तक पहुंचा पहुंचा सकते हैं अपनी कंप्लेंट एक दूसरे एमपी के थ्रू। जब ऐसा करना है, ठीक है, अब एमपी जो है वो प्रेजेंट करेगा कंप्लेंट हमने जो दी थी उन्हें, तो ऐसे केस में हमें एक एफिडेविट देना पड़ेगा इन्हें, राइट। लेकिन अगर एमपी खुद डायरेक्टली कंप्लेन करता है वहां पर एफिडेविट नहीं चाहिए। अगेन पोटेंशियल एमसीक्यू स्टेटमेंट है ये। इसके बाद प्रिजाइडिंग ऑफिसर कमेटी को रेफर करता है, ठीक है, ये कंप्लेंट, और इसमें मीडिया रिपोर्ट्स को एज एविडेंस नहीं कंसिडर किया जाएगा क्योंकि मीडिया आपको पता है हमेशा से बायस हो सकता है, ठीक है, हमेशा से ऐसा रहा है कि मीडिया कहीं ना कहीं बायस हो सकता है, राइट। कोई ऐसा मैटर जो ऑलरेडी केस में चल रहा है इवन उसको भी कंसिडर नहीं किया जाता क्योंकि उसके ऊपर ऑलरेडी सुनवाई चल रही है, ठीक है। अब इसमें जो कमेटी है वो एक इंक्वायरी करती है, राइट, उस इंक्वायरी के बाद डिसाइड किया जाता है कि इसको एग्जामिन करना है भी कि नहीं, उसके बाद अपनी रिकमेंडेशंस देती है after analysing the complaint basically, right. इसके बाद ये जो रिपोर्ट तैयार होती है एथिक्स कमेटी की स्पीकर के सामने, ये हाउस के सामने फिर प्रेजेंट की जाती है, हाउस उस पर डिसीजन लेता है, इसको डिस्कस भी किया जा सकता है, आधा घंटा दिया जाता है डिस्कशन के लिए, ये इसमें बेसिकली प्रोसेस रहता है, राइट। प्रिविलेज कमेटी के साथ अगर इसका थोड़ा सा कंपैरिजन करें तो देखो काफ़ी हद तक इनके काम ओवरलैपिंग हैं, लेकिन वही बात है कि प्रिविलेज कमेटी में थोड़े सीरियस मुद्दे जाते हैं, ठीक है, थोड़े सीरियस एक्यूजेशन जो है वो प्रिविलेज कमेटी के पास जाती हैं, राइट। तो इस टेबल से आप थोड़ी इन्फॉर्मेशन जो है इसके बारे में और जान सकते हैं, राइट। तो अगले मुद्दे पर चलते हैं, ठीक है, लेट्स मूव टू, अच्छा हाँ, 2015 में ना एथिक्स कमेटी ऑफ लोकसभा, इसको परमानेंट कमेटी बना दिया गया था, ठीक है। तो लोकसभा में ये परमानेंट है, राज्यसभा में एडहॉक है, ठीक है। ये भी एक एडिशनल फैक्ट है, पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, तो CSLIVE ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है। अब यार राहुल क्या कमेंट करते जा रहे हो बीच बीच में, बताओ, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई गिला शिकवा?
अच्छा, इसका आंसर बताना शुरू हो भी गए। Indonesia and Malaysia are separated by which of the following water bodies? तो एक्सीलेंट, सभी को पता है, ठीक है। इंडोनेशिया की बात हम कर क्यों रहे हैं? बात ऐसी है यार कि इंडोनेशिया में ना नया राजा आने वाला है, तो यहाँ पर ना एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर करना है। India is a republic. Can someone tell me the reason why is India a republic? Why do we call India a republic? बताओ, why is India called a republic? ठीक है, डी समझ गए answer. Kanika, Alka, Khushboo, Savita, Sumit, Sonali, Shashwat, Vivek, everyone, D is the correct answer. मुझे ये बताओ इंडिया को रिपब्लिक क्यों कहा जाता है? Reason for calling India a republic country, a republic nation. अबे बता दो कोई। Head is elected, who is the head? Who is the head? अच्छा, because we have a PM, elected PM, that is why we are republic. India follows parliamentary parliamentary democracy, ये क्यों कहा जाता है? ठीक है, तो ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी ये क्यों कहा जाता है? देखो हेड, हाँ ये ललिता ने सही बताया, जबीना सही बता रही है, आर्यन सही बता रही हैं, ठीक है, मानस भी सही बता रहे हैं, प्रेसिडेंट, ठीक है, बेसिकली मैं समझ गया आप क्या कहना चाह रहे हैं। देखो कई लोगों को लगता है कि जैसे ब्रिटेन है, ब्रिटेन में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, ठीक है, उनकी गवर्नमेंट का हेड इस वक्त कौन है? ऋषि सुनाक। उसको क्या, उसकी ताजपोशी हुई बेटा था वो, ऐसा इस वजह से तो नहीं बना ना वो प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। <laughs> क्वीन एलिजाबेथ, अब कोई इतने साल तक इंडिया पे राज करेगा, हो, हो भी सकता है, <laughs> राइट, बट क्वीन एलिजाबेथ के वो नहीं है बेटे, right. He is Indian and he is elected, he is elected by the people, proper mandate के साथ उनको वहां पर इलेक्ट किए। लेकिन क्वीन एलिजाबेथ, ठीक है, उसके बाद उनके बेटे कौन है? प्रिंस चार्ल्स है। प्रिंस चार्ल्स क्या है? राजा है वहां के। तो इलेक्टेड हेड ऑफ गवर्नमेंट तो वहां पे भी है, ठीक है, इलेक्टेड हेड ऑफ गवर्नमेंट तो वहां पर भी है, पर पार्लियामेंट्री सिस्टम भी फॉलो हो रहा है, ठीक है। तो यस, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क कहते हैं उसको, गौतम ने सही बताया, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्क, ठीक है, this is constitutional monarch, right. तो मलेशिया में ऐसा है कि मलेशिया पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को फॉलो करता है, लेकिन वहां पर भी राजा का राज रहता है। तो अभी के राजा जो हैं अल सुल्तान अब्दुल्ला, इनकी टर्म एक्सपायर होने जा रही है और अगले राजा का चयन किया जाएगा। ये चयन जो है तेरह, ठीक है, there are thirteen सॉरी नाइन सुल्तान्स, ठीक है, जो थर्टीन स्टेट्स में राज करते हैं, एक सुल्तान के अंदर दो स्टेट्स भी आ जाती हैं। तो इनमें से क्या होता है कि रोटेशन बेसिस पे पाँच पाँच साल के लिए बारी बारी से ये मोनार्क इस्टेब्लिश करते हैं। इंडिया जो है रिपब्लिक है, क्योंकि हमारा हेड जो है, ठीक है, वो इलेक्टेड है, इनडायरेक्टली इलेक्टेड है, राजा नहीं है हमारा, ठीक है, हमारे प्रेसिडेंट है, ठीक है, we have a president who is indirectly elected. ये पूरा का पूरा प्रोसेस लक्ष्मीकांत में आपको दे रखा है। कॉलेज बनता है, इलेक्टोरल कॉलेज बनता है, वो इलेक्टोरल कॉलेज में वोट्स की एलोकेशन होती है और वो डिसाइड करते हैं कि किस तरह से डिसीजंस लिए जाएंगे, ठीक है। रियल हेड यार जिन्ने दिन कितने यार रियल हेड देखो, effectively de facto ultimate rule जो है ना वो तो प्राइम मिनिस्टर का है, ठीक है। Head of the government is prime minister, head of the state, head of the state is president. क्यों? क्योंकि कोई भी बिल वगैरह ये जो एक्ट है बिना उनके असेंट के नहीं बनते। फर्स्ट मैन ऑफ इंडिया या first women of India, right, ये चीज़ रहती है। और किंग एंड क्वीन की बात कर रहे हो ना यार, देखो ऐसा है, why was Queen Elizabeth the queen और उनके हस्बैंड को प्रिंस कहा जाता था, ये मैं हिस्ट्री की क्लासेस में बता चुका हूँ। ये इसलिए है क्योंकि क्वीन एलिजाबेथ के पापा राजा थे, ठीक है, पापा जी का कोई ऐसा काबिल बेटा नहीं था, तो इसलिए बेटी को रानी बनाया गया, so that is why she is queen. जबकि जो फिलिप्स है उनकी शादी एलिजाबेथ से हुई है, इसलिए उनको उनके स्पाउस का दर्जा मिलता है, तो उनको किंग नहीं कह सकते, ठीक है, तो इसलिए उनको प्रिंस कहा जाता है। लेकिन on the other hand Charles जो हैं वो क्वीन एलिजाबेथ के ही बेटे हैं, हाँ, ब्लड ब्लड लाइन की बात है, ठीक है, बट दिस ये इस इतना निटिग्रिटी में क्यों जा रहे हो यार, वहां पे आपसे पूछ के थोड़ी ना उधर अब डिसाइड करना है कि किसको राजा बनाए किसको ना बनाए, बट चलो क्यूरियोसिटी है तो बता दिया, ठीक है। तो मलेशिया का यार मैप देख लेना, ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का है, इंडोनेशिया मलेशिया को सेपरेट करता है, साउथ चाइना सी यहाँ पे है, इसके मैप को एक बार देख लेना। इनकी जो कैपिटल है वो क्या है, मलेशिया की कैपिटल क्या है, इट्स कुआलालंपुर, यहाँ पे आती है। इनका हाईएस्ट माउंटेन माउंट तहान, ठीक है, ये भी इधर आता है। तो इस मैप को एक बार आप देख लीजिएगा, क्वेश्चन आप सॉल्व कर चुके हो, ठीक है, तो न्यूज़ में ये इसलिए था। अब सवाल जो आएगा मलेशिया और इंडिया के संबंधों के ऊपर भी आ सकता है, तो उसके रिलेशंस के बारे में हम देख लेते हैं, जान लेते हैं, ठीक है। तो इंडिया मलेशिया के जो रिलेशंस हैं they are very important. India ने मलेशिया के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस 1957 में जाकर शुरू कर दिए थे, ठीक है। हमारी आपस में कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट हो रखी है, जो एक तरीके की फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, जहां पर इंडिया भी मलेशिया में अपने गुड्स और प्रोडक्ट्स को बेच सकता है, सर्विसेज को बेच सकता है, मलेशिया भी सेम चीज यहाँ पर कर सकता है। आसियान के कंट्रीज की अगर हम बात करें, जहां पर टेन नेशंस हैं आसियान के, कॉमेंट्स में मुझे बताइएगा वो टेन नेशंस कौन से हैं, उसमें मलेशिया जो है वो हमारा थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। बायलेटरल ट्रेड की अगर बात करें तो मलेशिया की फेवर में है। Find out what is the value of bilateral trade between India and Malaysia. और इसमें ये चीज बता दूं कि हम जो पाम ऑयल है, मलेशिया का पाम ऑयल एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बहुत बल्क क्वांटिटी में हम इंपोर्ट करते हैं। डिफेंस एक्सरसाइज भी इंपॉर्टेंट है, तो Harimau Shakti is a joint military exercise जो कि एनुअली कंडक्ट की जाती है इंडिया और मलेशिया के बीच में, राइट। और अगर हम इसमें डायस्पोरा की बात करें, ठीक है, ये पिलर्स होते हैं दो कंट्रीज के डिप्लोमेटिक रिलेशंस के, तो अगर डायस्पोरा की बात करें तो डायस्पोरा में 7.2% of Malaysia's population is of Indian origin. India और मलेशिया ने एक एमओयू भी अभी साइन किया है जहां पर वो ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर रिसर्च और डेवलपमेंट कर रहे हैं and Malaysia Ayush medicine system को फॉलो करता है, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा एंड होम्योपैथी। आयुर्वेद, योग, यूनानी, सिद्धा एंड होम्योपैथी, ठीक है, आयुष को वहां पर प्रमोट किया जाता है। तो ये इंडिया मलेशिया रिलेशंस के कुछ सिग्निफिकेंट पॉइंट्स थे। क्यूबिज्म, ये एक टर्म आ रही है न्यूज के अंदर, तो फटाफट इसका ब्रीफ बता देता हूँ कि ये होता क्या है। देखो यार, क्यूबिज्म ये ना एक मूवमेंट की तरह, इसको आर्ट मूवमेंट की तरह पॉपुलराइज कर दिया था। किसने किया था? Who popularized this particular art movement? This was popularized by Picasso and his French friend, French artist friend George Braque, ठीक है। इन्होंने विजुअल आर्ट मूवमेंट एक स्टार्ट की थी क्यूबिज्म। ये चर्चा में इसलिए आ रही है क्योंकि अभी रिसेंटली पिकासो का वन फोर्टी सेकेंड बर्थडे सेलिब्रेट किया जा रहा है, स्पेनिश आर्टिस्ट ये हुआ करते थे। क्यूबिज्म में क्या होता है कि जनरली पहले क्या था, आपने अगर मिडीवल टाइम्स में विक्टोरियन स्टाइल की पेंटिंग्स देख रखी हो तो उसमें क्या होता है कि पेंटिंग की ब्यूटी को एडमायर तब किया जाता है अगर वो जो हमें नजर आ रहा है दृश्य उसको एग्जैक्टली रेप्लिकेट कर सके, ठीक है, जिसमें कि पर्सपेक्टिव यूज किया जाता है कि जितना आपको एक दूर दिख रहा है पेड़, पेंटिंग में भी ऐसा ही लग रहा है कि ऐसे दूर वो पेड़ पड़ा हुआ है, जबकि पेंटिंग जो है टू डायमेंशनल होती है। तो टू डायमेंशनल सरफेस के ऊपर जितना थ्री डी का इफेक्ट दे पा रहा है कोई, उसको पेंटिंग को उतना एडमायर किया जाता था। लेकिन पिकासो और इन्होंने ब्रेक ने क्या किया, इन्होंने कहा कि भाई कैनवास आपका टू डायमेंशनल ही होता है, तो टू डायमेंशन इज जिंदाबाद, राइट, ये बात इन्होंने की। तो इनकी पेंटिंग्स होती थी कुछ इस तरह की, राइट, जहां पर छोटे छोटे डब्बे बनाए जाते थे और कोशिश ये की जाती थी कि हर तरह का पर्सपेक्टिव, जिस पर्सपेक्टिव से दिखेगा आपको एक पर्टिकुलर पीस ऑफ आर्ट या ऑब्जेक्ट, उसको उसके उस एंगल को, उस थ्री डायमेंशनल एंगल को आप टू डायमेंशनल में रेप्लिकेट कर दो, तो ऐसी पेंटिंग्स फिर बनती थी, ठीक है। इसकी वजह से क्या हुआ कि अब देखो इतनी महंगी महंगी पेंटिंग्स है ना, इनकी शायद जो सबसे महंगी पेंटिंग है वो सत्रह करोड़, हाँ सेवनटीन करोड़ डॉलर्स की, लगभग साढ़े सत्रह करोड़ डॉलर की है, ठीक है। तो वहां पर होता क्या है, राइट, वो मैंने दिखाई नहीं, थोड़ी सी अश्लील सी पेंटिंग लगी मुझे, इसलिए यहाँ पर ऐड नहीं की, बट एनीवेज वहां पर ऐसा है कि इस क्यूबिज्म की वजह से, इस क्यूबिज्म की वजह से जो लोग हैं वो नॉर्मल ऑब्जेक्ट्स को ना और भी ध्यान से देखना शुरू हो गए कि अच्छा ये पिकासो ने यहाँ पर ऐसा बनाया तो क्या एक्चुअली ये ऐसा दिखता है, ठीक है, वो ऑब्जेक्ट को अच्छा ये इस तरह से ऐसा दिखता है तो टू डायमेंशन पे ऐसा दिखेगा, ये इंटरेस्ट जनरेट किया था। इसकी वजह से जो अमीर लोग थे जिनके पास बहुत टाइम था इसको देख के समझने का, अप्रिशिएट करने का, ठीक है, तो वो फिर बहुत ज़्यादा पैसा भी इस चीज़ के लिए देते थे, राइट।
तो this is all about cubism, ठीक है। This is Picasso, uncle को देख लो भाई, right. This is Picasso and his friend Braque, ठीक है। बहुत पैसा कमाया इन्होंने ऐसी उल्टी सीधी पेंटिंग्स बना बना के, बट हमारा काम यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है आपको कि term cubism often seen in news is related to. Excellent Nida, आपने आ, सभी आसियान कंट्रीज बता दिए, that's good. Communist ideology of Cuba is called cubism. Cuban nationalism that sought to do away with communist regime there, क्या उसको क्यूबिज्म कहा जाता है? Early twentieth century style and movement in art, इसको क्यूबिज्म कहा जाता है या नन ऑफ the above? तो आंसर इसका ऑप्शन सी बनेगा, ठीक है। तो ऐसे दिस इज सी, इसको ठीक कर लेना। ऐसे क्वेश्चंस तभी हो पाते हैं अगर आपको पता है, नहीं पता तो नहीं हो पाएगा कुछ, ठीक है। आगे चलते हैं, अपार आईडी के बारे में फटाफट पढ़ते हैं। तो अपार आईडी ऐसा है, it stands for automated permanent academic account registry, ठीक है। ये एक आईडी सिस्टम है सभी स्टूडेंट्स के लिए, राइट फ्रॉम चाइल्डहुड उनकी सारी अचीवमेंट्स इसके अंदर स्टोर हो जाएंगी, ठीक है। इवन जो केजी क्लास, नर्सरी क्लास में जो गोल्डन स्टार जो मैडम पहले मुंह पे आपके स्टार बनाते थे, अब वो मुंह पे ना बन के यहाँ पर स्टोर हो जाएगा कि बच्चे ने, ठीक है, बच्चे ने शू लेस बांधने सीख लिए, इस तरह की मतलब जो भी छोटी छोटी अचीवमेंट्स होती हैं छोटे बच्चों से लेकर राइट एट हायर लेवल, ठीक है। हमारे स्कूल में तो होता था कि शू लेस बांधना was a very big achievement, right. Convent school starting में थोड़ा सा एथिक्स और एटिकेट्स के ऊपर काफ़ी ध्यान देते थे, बट एनीवेज, ठीक है। अब ये बेसिकली गवर्नमेंट की स्कीम को या इनिशिएटिव को सपोर्ट कर रहा है, that is one nation one student initiative, right. और ये कहाँ से निकल रही है? हमारे न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ट्वेंटी ट्वेंटी में जो आई थी, उसमें वन नेशन वन स्टूडेंट, उसकी से, एक एक कंट्री है तो आईडी भी सबकी सेम होगी, ठीक है। वहां से ये बेसिकली इनिशिएटिव आ रहा है, राइट। ये गंदा सा क्वेश्चन बार बार आता जा रहा है, इसको मैं करेक्ट कर दूंगा मैं share PPTs with you, right. अब यहाँ पर आ, अपार का ऑब्जेक्टिव क्या है? अपार का ऑब्जेक्टिव ये है कि क्योंकि ये लाइफ लॉन्ग आईडी रहने वाली है स्टूडेंट्स के लिए, तो लर्नर्स के लिए, स्कूल्स के लिए और गवर्नमेंट्स के लिए it will be easy to track academic process from pre primary education right till higher education. एक बच्चे का पूरा डाटा और पूरा बैक एंड इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में सारा का सारा डाटा जब है तो मॉनिटर करना आसान हो जाता है, ठीक है। आप डेमोग्राफिक और बहुत सारे एनालिटिक टूल्स बेसिकली ये बन सकता है। एक बच्चे के लेवल से भी आप देख सकते हो कि अच्छा ये बच्चा स्टार्टिंग में बहुत इंटेलिजेंट था, धीरे धीरे जैसे जैसे बड़ा होता जा रहा है तो इसका स्कोर गिरता जा रहा है, तो कुछ करना पड़ेगा। या फिर वो स्कोर को देख के पता लग रहा है कि ओके एक पर्टिकुलर स्कूल या एक पर्टिकुलर स्टेट में, एक पर्टिकुलर सिटी में या उस सिटी की एक जगह पे कुछ स्कूल्स में कुछ तो ऐसा हो रहा है जहाँ पे स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, तो पॉलिसी डिसीजन में भी ऐसे हेल्प कर सकते हैं। इसी के साथ साथ यार जैसे my father used to get transferred a lot, right, तो फोर्थ स्टैंडर्ड तक मेरे चार स्कूल या पांच स्कूल बदल चुके थे और हर बार ऐसा होता था कि न्यू स्कूल में जाने के लिए पूरा वो फोल्डर मेरा होता था, छोटी क्लासेस से लेके बड़ी क्लासेस तक, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, पता नहीं क्या क्या उसमें होता था, और वो पूरा थब्बा लेके जाना पड़ता था, ठीक है। तो ये चीज़ अब हैसल फ्री हो जाएगी।
आपको फिजिकल डॉक्यूमेंट्स कैरी नहीं करने, आपको सिर्फ क्या करना है, एक आईडी देना है, वहाँ पे सारा डाटा नए स्कूल में आपका ऑलरेडी आ जाएगा। बेटर मॉनिटरिंग हो सकती है, drop out rates, literacy rate और बहुत सी चीज़ें हम इम्प्रूव भी कर पाएंगे, ठीक है। ये इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ आपको पता है कि फ्रॉड भी चलता है एजुकेशन में। कई बार ऐसा होता है कि लोग नकली डिग्रियां, नकली सर्टिफिकेट बना लेते हैं, तो <clears throat> तो क्योंकि ये आधार लिंक्ड होगा ये पूरा सिस्टम, राइट, एंड इसमें जो सर्टिफिकेट्स का रिकॉर्ड है वो भी पूरा बरकरार रहेगा प्रॉपरली। फ्रॉड मुश्किल होगा करना, ठीक है, हो तो फिर भी जाएगा, but now it will be very difficult to create such fraud, right. Duplication of education certificate ये पॉसिबल नहीं होगी, राइट। और सिंगल ट्रस्टेड रेफरेंस होगा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए to refer the academic record of a particular child, right. इसमें सिर्फ वो पार्टीज या वो एंटिटीज जो सर्टिफिकेट्स इशू कर सकती हैं उनको फर्स्ट पार्टी सोर्सेज कहा जाता है। फॉर एग्जांपल आपके बोर्ड के एग्जाम हैं टेंथ या ट्वेल्थ के, वो सीबीएसई कंडक्ट करता है, तो उस केस में सीबीएसई फर्स्ट पार्टी सोर्स बन जाएगा। वो जब सर्टिफिकेट इशू करेगा तो वो आपके जो क्रेडिट्स और आपकी जो एक्रेडिशन है वो सिस्टम के अंदर लिंक कर देगी, ठीक है, इस सिस्टम में लिंक कर देगी। और ये होता कैसे है कि अपार आईडी को एकेडमिक बैंक क्रेडिट सिस्टम के साथ लिंक कर रखा है, राइट, जो कि क्या है, ये बैंक क्रेडिट सिस्टम एक स्टोर हाउस है जहां पे आपकी पूरे क्रेडिट इन्फो होगी कि आपने शुरू से लेकर एंड तक कहां कहां पर क्या क्या अचीव कर रखा है, राइट। तो ना केवल इसमें जो स्कूल में मार्क्स आते हैं आपके क्लास में उसकी इंफॉर्मेशन है, लेकिन जो इनफॉर्मल को करिकुलम एक्टिविटीज भी आप करते रहते हो कि मान लो कोई आपने एक्स्ट्रा कोई कंप्यूटर का कोर्स सीख लिया, या आप में आपके बच्चे हैं तो वो एआई में मान लो कुछ करना स्टार्ट कर देते हैं, तो उसका भी रिकॉर्ड यहाँ पर होगा, ठीक है। तो एक जगह पर स्टोर्ड रहेगा। ये इन्फॉर्मेशन किसी न्यू स्कूल में जानी है तो आपको सिर्फ अपनी आईडी देनी है, तो वहां पे माइग्रेशन होने के साथ ये इन्फॉर्मेशन भी उधर माइग्रेट हो जाएगी, ठीक है। इसी के साथ साथ ये जो इन्फॉर्मेशन आपके नाम की, एज की, date of birth, gender, photograph, ये वेरीफाई करना ऑब्वियसली जरूरी है, जिसके लिए आधार नंबर आपको शेयर करना पड़ेगा, राइट। अब स्टूडेंट्स इसमें कहा जा रहा है सरकार के द्वारा कि आधार नंबर शेयर करने में इतना संकोच ना करो, क्योंकि आपकी मर्जी है कि आप एक्सेप्ट करें या डिक्लाइन करें to share your Aadhaar number and demographic information with ministry of education. तो आधार नंबर सिर्फ वेरिफिकेशन के लिए तो यूज़ करना ही पड़ेगा, लेकिन आप चाहते हो कि वो डेमोग्राफिक इंफॉर्मेशन यूज़ होगी, जैसे आपके आधार नंबर के साथ एसोसिएट हो जाएगा कि अच्छा ये मेल इस रीजन में, इस स्कूल में, तो वो सब चॉइस के ऊपर है, ठीक है। जो इसमें कंसर्न्स हैं पेरेंट्स के वो यही हैं कि आधार इन्फॉर्मेशन लीक कर दी तो खतरा हो सकता है, ठीक है, क्योंकि बच्चों की इन्फॉर्मेशन है, उनके एड्रेसेस भी होते हैं, राइट। तो there are certain anti social elements जो who target, who prey on children, right, तो वो चीज़ सही नहीं है। तो ऐसे में they are not secure relating to this thing. अब गवर्नमेंट की जस्टिफिकेशन ये है कि हम ये लीक होने नहीं देंगे, लेकिन गवर्नमेंट ऐसी बातें करती है, लीक फिर भी हो रहे हैं और इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम आती रहती है कि कैसे गवर्नमेंट के ही डिपार्टमेंट में बैठे कुछ लोग ये इन्फॉर्मेशन लीक कर देते हैं, ठीक है, और नकली आधार भी बन जाते हैं, ये भी समस्या है, राइट। तो गवर्नमेंट ने ये जस्टिफिकेशन दी है कि स्टूडेंट्स के पास ये ऑप्शन है, एक तो ऑप्ट करने की कि वो मिनिस्ट्री के साथ शेयर करना चाहते हैं या नहीं, दूसरा किसी भी टाइम पे वो स्टॉप कर सकते हैं इंफॉर्मेशन शेयरिंग, राइट। तो जो डाटा उनका ऑलरेडी प्रोसेस हो चुका है उसको कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा और आगे उनकी आधार का जो डिटेल्स हैं वो नहीं आएंगी। तो ये कंसर्न्स हैं, आने वाले टाइम में इसके बारे में और पता लगेगा and we will get to know कि क्या मामला पूरा का पूरा है, राइट। अब अगले मुद्दे पर चलते हैं। यार ये ना अब पीडीएफ में अटैच्ड है, इसको एक बार पढ़ लेना। बात सिर्फ इतनी है, मैंने चार्जिंग के बारे में बताया था। अब देखो इसमें वो नोकिया का पुराना पिन वाला चार्जर लग जाए, ठीक है, आपके फ़ोन में एप्पल का लगे, किसी दूसरे फ़ोन में टाइप सी, किसी में टाइप ए टाइप बी, ऐसे तो सब लोग पागल हो जाएंगे, ठीक है। मम्मा अगर चार्जर भूल गए किसी के, राइट, तो वो पापा का चार्जर नहीं यूज़ कर सकते, ये काफ़ी समस्या है। अब ईवीज को हमने अगर बढ़ावा देना है कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए, तो उसमें अब हर कंपनी अपने अपने हिसाब से वो चार्जिंग पॉइंट्स बनाए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, तो वो समस्या आ जाएगी। इसके लिए बहुत से कंट्रीज स्टैंडर्डाइजेशन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। यूएस, चाइना, जापान, ये कंट्रीज ने ऑलरेडी इंश्योर कर दिए हैं। इंडिया कह रहा है कि हम भी ये चीज़ करेंगे क्योंकि ईवीज की सेल्स जो है वो बढ़ती जा रही है, खासकर मेट्रो सिटीज़ में। तो ऐसे में bureau of industry standard, bureau of Indian standards, ये संस्था है जो स्टैंडर्ड्स डेवलप करती है इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए। तो इन्होंने I S I seven zero one seven twenty twenty three ये एक स्टैंडर्ड बनाया है, ठीक है, for charging connector of light electric vehicles. Light electric vehicles में स्कूटर, बाइक्स और रिक्शाज आ जाते हैं, ठीक है, ग्रेजुअली फिर गाड़ियों के भी बन जाएंगे, ठीक है। तो ये इंटर एग्जैक्टली इंटरऑपरेबिलिटी में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये स्टैंडर्डाइजेशन की जा रही है। तो NITI Aayog, department of science and technology और Ather energy, it's a private firm जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और उनकी बैटरीज में काफ़ी ज़्यादा काफ़ी बड़ा स्टेक होल्डर है, तो इन्होंने एक साथ ये स्टैंडर्ड डेवलप किया है, ठीक है। काफ़ी इसके फ़ायदे हैं, जैसे कि ऑल्टरनेटिंग और डायरेक्ट डायरेक्ट करंट दोनों को सपोर्ट कर सकता है, इंटरऑपरेबिलिटी, कंपैटिबिलिटी का सपोर्ट मिल रहा है। बाकी कंट्रीज जो वर्ल्ड वाइड हैं वो भी इसको फॉलो कर रहे हैं, जैसे कि चाइना, इसने national standard for EV charging connectors called as G B slash T ये स्टार्ट किया है। यूएस में कोई नेशनल स्टैंडर्ड तो नहीं है, लेकिन इनफॉर्मली फोर्ड और जनरल मोटर्स एक स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हैं, जिससे कि जिससे कि क्या है, सेम चीज फॉलो हो रही है, ठीक है। यूरोप में कंबाइंड चार्जिंग सिस्टम ये फॉलो हो रहा है, और जापान का क्या है, चैडमो, ठीक है, this is a standard there. ये रिवाइज कर लेना इंफॉर्मेशन, मैच टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। Yes, it is like one nation one charger, ठीक है, one nation one charger. Actually it should be one world one charger, but ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी भी हमारे कंट्री में फिफ्टी हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, यूएस में सिक्सटी है आई गेस, सिक्सटी हर्ट्ज, और कई और कंट्रीज भी सिक्सटी हर्ट्ज यूज़ करते हैं, तो वो थोड़ा सा उस हिसाब से <laughs> फेरबदल हो जाते हैं। But anyways this was the information. उम्मीद करता हूँ कि हमने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली बहुत सारी चीज़ों को आज डिस्कस किया है। कल के सेशन में और डिस्कशन होगी, जुड़े रहिएगा इस सीरीज़ के साथ regularly, right. And that's all for today. Batches में जो लोग सोच रहे हैं एनरोल करने का, उनको मैं यही कहूँगा कि टाइमली एनरोल कर लो। जितनी जल्दी तैयारी स्टार्ट करोगे उतनी जल्दी वो कंप्लीट होगी, जल्दी कंप्लीट होगी तो रिविजन भी जल्दी होगी, ठीक है। और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से यार देखो ये बता रहा हूँ कि कॉलेज में मैंने भी तैयारी शुरू कर दी थी नेम सेक, एटलीस्ट नाम की खातिर। तो कॉलेज में ना, क्योंकि हम स्कूल और कॉलेज के एग्ज़ाम प्रोसेस में फंसे रहते हैं, तो इस वजह से हमें पता नहीं लगता कि इस एग्ज़ाम की डिमांड एक्चुअली अलग है। तो मैंने जब अपनी तैयारी स्टार्ट की थी, ऑब्वियसली किस सब्जेक्ट से मैंने शुरू किया होगा, इट वॉज हिस्ट्री, राइट. वो मॉडर्न इंडिया बिपिन चंद्र की ब्राउन कलर की बुक मैंने खरीद ली थी, उसको पढ़ना शुरू किया था और मैं उसमें रटने की कोशिश कर रहा था चीज़ों को, विच डजेंट वर्क। UPSC में रटना, क्या क्या रटोगे, बहुत बड़ा सिलेबस है। तो वहाँ पर एक स्ट्रीमलाइंड अप्रोच और बिल्कुल टारगेटेड अप्रोच ज़रूरी होती है। चीज़ों का निष्कर्ष हमें समझना ज़रूरी है rather than cramming each and every word, right. Laxmikant की भी मैं जलंधर में ना डीएवी कॉलेज के पास एक शॉप थी, वहाँ से सेकेंड हैंड लक्ष्मीकांत मैंने ली थी कि इसको पढ़ना शुरू करते हैं, राइट। उसमें पहले चैप्टर में ही मेरे को दो महीने पहले चैप्टर को ही रटने की कोशिश कर रहा हूँ, वो हुआ नहीं था। तो ऐसी गलतियाँ गलत अप्रोच की वजह से होती है, ठीक है। जब मैंने प्रॉपरली करना शुरू किया तो पता लगा कि तीस दिन में फर्स्ट टाइमर जो है तीस दिन में लक्ष्मीकांत को कंप्लीट किया कर सकता है, ठीक है, तीस से चालीस दिन में। और जब एक दो बार आपने पढ़ ली तो एग्जाम टाइम पे फाइव डेज में आप पूरी लक्ष्मीकांत रिवाइज कर सकते हैं। और एक लेवल फिर ऐसा आ गया था कि लक्ष्मीकांत में ना चैप्टर खोल कर मैं वो पढ़ नहीं रहा था, मैं लिख रहा था कि मुझे इस चैप्टर में से ऑलरेडी क्या क्या आता है, राइट। और फिर जो मैं चीज़ भूल रहा हूँ उसको मैं देख लेता था कि अच्छा ये सिस्टम भी था इसमें, तो वो मेरे कंसाइज नोट्स भी बन गए थे। इस तरह का लेवल अगर आप डेवलप करना चाहते हैं, इस बैच में आपको पूरी अप्रोच मिलेगी। डिस्काउंट के लिए you can use the code CSLIVE and see.